आज पढ़ेंगे हम ईएमआई।
ईएमआई पे फ्रिज ले लो, ईएमआई पे टीवी ले लो।
नहीं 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 नहीं, ईएमआई मतलब Electromagnetic Induction. हेलो एवरीवन, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class twelfth physics Electromagnetic Induction का One Shot Video. हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप Physics, Chemistry, Maths, Biology सब कुछ पढ़ सकते हो absolutely for free at LearnoHub.com। सो तैयार है सभी लोग? Let's get started. तो बच्चों, Electromagnetic Induction यानी कि ईएमआई के प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स के ऊपर बेस करके बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस और सिस्टम्स बनाए गए हैं जो हमारे डे टू डे लाइफ में हमें बहुत काम आते हैं, जैसे कि, अ, electric generator, electric motor, अ, वायरलेस चार्जिंग, ट्रांसफॉर्मर्स, ये सारे Electromagnetic Induction के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हैं। बट आज पढ़ेंगे हम Electromagnetic Induction यानी कि ईएमआई की कहानी। कुछ हमारे साइंटिस्ट थे जैसे कि हेनरी और फैराडे, जिन्होंने कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए थे जहां से Electromagnetic Induction के कॉन्सेप्ट की शुरुआत हुई और वहीं से बना हमारा modern day generators. Electromagnetic Induction, electromagnetic इस नाम पे फोकस करेंगे। कई लोग कहते हैं कि नाम पे क्या रखा है, लेकिन जब हम Physics Chemistry पढ़ते हैं तो नाम में बहुत कुछ रखा है, राइट। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वर्ड से हमें ये पता चलता है कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म ये दोनों क्लोजली रिलेटेड है। इंडक्शन मतलब कोई तो चीज इंड्यूस हो रही है, क्या इंड्यूस हो रही है, क्या प्रोड्यूस हो रहा है, वही तो देखना है, राइट। तो बच्चों, जब हम मैग्नेटिज्म के बारे में इतनी पढ़ाई कर रहे थे तो हमने क्या देखा कि मूविंग इलेक्ट्रिक चार्जेस जो होते हैं वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। कहाँ देखा था हमने ये? याद करो, याद करो, ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट याद है, हमने करके भी देखा था, राइट। तो ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया था कि मतलब एक्सपेरिमेंट तो ऑर्स्टेड जी नहीं किया था, बट जब हमने उसे अपने वीडियो पे किया था तो हमने क्या किया था, हमने क्या किया, एक वायर लिया, उसके थ्रू हमने करंट पास करवाया। उस वायर के थ्रू करंट पास हो रही है मतलब क्या मूव कर रहा है, इलेक्ट्रिक चार्जेस मूव कर रहे हैं। और उसी के नेबरहुड में हमने एक मैग्नेटिक कंपास रख दिया था और हमने नोटिस किया कि जैसे ही उस वायर से करंट फ्लो करे वैसे ही मेरा मैग्नेटिक कंपास डिफ्लेक्ट करे। इससे क्या प्रूव हुआ था कि मूविंग चार्जेस जो हैं ये प्रोड्यूस करते हैं मैग्नेटिक फील्ड। अब किसी विद्वान ने ऐसा पूछ लिया कि क्या इसका उल्टा पॉसिबल है, क्या इसका रिवर्स पॉसिबल है। रिवर्स बोले तो, रिवर्स बोले तो कि मान लो मूविंग चार्जेस के बदले में अगर मैं मूविंग मैग्नेट्स रख दूं तो क्या मैग्नेटिक फील्ड के बदले में इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस होगा? यानी कि क्या moving magnets electric field produce कर सकते हैं? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इजंट इट? और इस सवाल का जवाब है यस, ऐसा प्रोड्यूस करना पॉसिबल है। इनफैक्ट Electromagnetic Induction में हम यही पढ़ेंगे कि किस तरह से इलेक्ट्रिक करंट इंड्यूस होगा या फिर इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होगा मैग्नेटिक फील्ड को वैरी करने से। मैग्नेट को मूव करा रहे हैं, बोलने का मतलब है मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कर रहे हैं। मैग्नेटिक फील्ड को वैरी करके हम किस तरीके से इलेक्ट्रिक करंट को प्रोड्यूस करते हैं उसे ही हम कहते हैं Electromagnetic Induction. तो प्यारे बच्चों, मैंने अभी-अभी क्या बोला था? मैंने बोला था कि कुछ एक्सपेरिमेंट्स थे जहां से ईएमआई के कॉन्सेप्ट की शुरुआत हुई। किसके एक्सपेरिमेंट थे? फैराडे जी ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे। भाई चलो देखना तो बनता है कि ऐसे कौन से महान एक्सपेरिमेंट्स थे। वेल, महान एक्सपेरिमेंट्स तो थे ही, तभी उसमें से एक इतना यूजफुल कॉन्सेप्ट Electromagnetic Induction के जैसे यूजफुल कॉन्सेप्ट की शुरुआत हुई, है ना। तो फैराडे ने कुछ तीन एक्सपेरिमेंट्स किए थे, हम एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं फैराडेज फर्स्ट एक्सपेरिमेंट। फैराडे जी ने क्या किया, उन्होंने एक कॉइल ले लिया, कॉइल को गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। कॉइल के सामने ले लिया एक मैग्नेट, बार मैग्नेट जो इस तरह का दिखता है। अगर देखो तो इसमें ना हमेशा बार मैग्नेट में देखोगे ये स्टैंडर्ड होता है कि आधा रेड कलर का होता है, आधा ब्लू कलर का। तो जनरली एज अ कन्वेंशन ये रेड वाला साइड इज नॉर्थ पोल और ब्लू वाला साइड इज साउथ पोल, ठीक है। अब एक्सपेरिमेंट पे आते हैं। तो फैराडे जी ने क्या किया कि इस मैग्नेट को लिया और इस मैग्नेट के नॉर्थ पोल को कॉइल के पास लेते चले गए। उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया, जैसे जैसे इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल उस कॉइल के पास जा रहा था वैसे वैसे जो गैल्वेनोमीटर है वो डिफ्लेक्ट कर रहा था, राइट। इसका मतलब क्या है, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्ट कर रहा था मतलब उस कॉइल के थ्रू करंट फ्लो हो रहा था, राइट। जैसे ही उन्होंने मैग्नेट को स्टेशनरी कर दिया, मतलब मूव नहीं कराया, जैसे लेके आ रहे थे दूर से पास, डिफ्लेक्ट हो रहा था, जैसे इसको रोक दिया तो डिफ्लेक्शन भी वहां पे रुक गया, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो नहीं कर रहा था, यानी कि करंट फ्लो नहीं कर रहा है। जैसे ही इस मैग्नेट को दूर लेके जाने लगे, नॉर्थ पोल को इसका दूर लेके जाने लगे कॉइल से, तो क्या हुआ, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्ट तो कर रहा है बट ऑपोजिट डायरेक्शन में कर रहा है, राइट। तो अब देखो यहां से क्या पता चल रहा है, साफ साफ ये बात दिख रही है कि मैग्नेट के मूव करने से इस कॉइल में करंट इंड्यूस हो रहा है, मतलब मूविंग मैग्नेट जो है ये क्या प्रोड्यूस कर रहा है, इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस कर रहा है। And that's what electromagnetism is, उसी को हम Electromagnetic Induction कहते हैं, है ना। ठीक है, इंटरेस्टिंग। ओके, अब उन्होंने सोचा कि भाई थोड़ा और घुमा फिरा के देखते हैं कि क्या हो रहा है। उन्होंने क्या किया, इसी मैग्नेट को कुछ इस तरह से रख दिया कि उसका साउथ पोल कॉइल की तरफ फेस करे।
और उसके बाद इस मैग्नेट के साउथ पोल को कॉइल के पास लेते गए तो उन्होंने क्या देखा, गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो रहा है, बट जब नॉर्थ पोल को पास ला रहे थे तब जिस डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन हो रहा था अब उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्शन हो रहा है। जैसे इसका मूवमेंट रोक दिया मैग्नेट का, वहाँ डिफ्लेक्शन भी रुक गया। इसको दूर लेके गए तो डिफ्लेक्शन ऑपोजिट डायरेक्शन में होने लगा, है ना। इंटरेस्टिंगली उन्होंने ये भी नोटिस किया कि इस मैग्नेट को हम जितना तेजी से मूव कर रहे थे गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन भी उतना ज्यादा हो रहा था। यानी कि हम जितनी तेजी से मैग्नेट को मूव करते हैं कॉइल में करंट उतना ज्यादा इंड्यूस होता है। तो बच्चों कुल मिला के ये जितने भी ऑब्जर्वेशन थी, इस ऑब्जर्वेशन से क्या पता चल रहा है कि कॉइल और मैग्नेट के बीच का जो रिलेटिव मोशन है, इन दोनों के बीच का जो रिलेटिव मोशन है, उस रिलेटिव मोशन की वजह से कॉइल में करंट इंड्यूस हो रहा है। फैराडे का दूसरा एक्सपेरिमेंट, इसमें एक फैराडे जी ने कुछ खास चेंज नहीं किया था, जस्ट that इस बार मैग्नेट को रिप्लेस कर दिया एक कॉइल से, ठीक है। बट यहाँ पर भी ऑब्जर्वेशंस काफी सिमिलर थी। जैसे ही हम उस कॉइल को, हमारा जो एग्जिस्टिंग कॉइल था, लेट्स से जो एग्जिस्टिंग कॉइल था दैट इज सी वन, जो नया कॉइल हमने ऐड किया दैट इज सी टू, जैसे जैसे सी टू कॉइल को हम सी वन के करीब ला रहे थे गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन हो रहा था, जैसे जैसे दूर लेके जा रहे थे डिफ्लेक्शन ऑपोजिट डायरेक्शन में हो रहा था, जैसे जैसे इसको रोक दे रहे थे तो डिफ्लेक्शन भी रुक जा रहा था, राइट। तो हमारे ऑब्जर्वेशंस काफी सिमिलर थे। तो यहाँ से भी हमें क्या पता चला कि दो कॉइल्स के बीच का जो रिलेटिव मोशन है, उस रिलेटिव मोशन की वजह से इस कॉइल में इंड्यूस हो रहा है करंट। अब देखेंगे फैराडे का तीसरा एक्सपेरिमेंट, इसका सेटअप थोड़ा सा अलग था। यहाँ पर हमने क्या किया, हमने दो कॉइल्स ले लिए C1 और C2। C1 को हमने कनेक्ट किया हुआ है गैल्वेनोमीटर से, C2 को हमने कनेक्ट किया हुआ है एक बैटरी से through a tapping key. Tapping key किसे कहते हैं, मतलब इट्स लाइक एक ऐसा की है, समझ लो, उसको ऐसे करके प्रेस किया तो आपका पूरा सर्किट जो है वो कंप्लीट हो गया, यानी कि सर्किट से करंट फ्लो करने लगेगा। जैसे ही हटा दिया तो फिर वो करंट सर्किट जो है वापस से ओपन सर्किट हो जाएगा, वो सर्किट कंप्लीट नहीं होगा। सो उसे हम कहते हैं टैपिंग की, ठीक है। तो इस तरह का सेटअप लिया। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है, C1 और C2 कॉइल में से कोई भी मूव नहीं कर रहा है, दोनों कॉइल स्टेशनरी है, ठीक है, ओके। अब हम क्या करने वाले हैं, हम उस टैपिंग की के हेल्प से उस टैपिंग की को हमने प्रेस कर दिया। जैसे ही प्रेस कर दिया तो मेरा सर्किट कंप्लीट हो गया, C2 कॉइल वाला जो सर्किट है वो कंप्लीट हो गया। और उस समय इंटरेस्टिंगली हम क्या नोटिस करेंगे कि जो मेरा गैल्वेनोमीटर है वो डिफ्लेक्शन शो करता है, लेकिन मोमेंटरी। जैसे ही प्रेस किया गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो किया, जैसे ही रिलीज कर दिया, गैल्वेनोमीटर ने फिर से डिफ्लेक्शन शो किया। लेकिन अगर हमने उस टैपिंग की को प्रेस करके ही रख दिया, लॉन्ग प्रेस कर दिया, प्रेस करके बैठे हुए हैं, तो क्या हो रहा है कि मेरा गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो नहीं कर रहा है। मतलब इस केस में मेरा गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन तभी शो कर रहा है जब हम या तो उस टैपिंग की को प्रेस कर रहे हैं या रिलीज कर रहे हैं। मतलब जिस दौरान मेरा सर्किट जो है ओपन सर्किट से क्लोज सर्किट में जा रहा है या क्लोज सर्किट से ओपन सर्किट में आ रहा है, उस समय के लिए ही मेरा C1 coil के थ्रू करंट फ्लो कर रहा है। That is why उसी समय के लिए जो गैल्वेनोमीटर है वो डिफ्लेक्शन शो कर रहा है। अब ये एक बहुत इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन था, ठीक है। इस ऑब्जर्वेशन से हमें मेनली ये पता चला कि करंट इंड्यूस होने के लिए दोनों कॉइल के बीच का जो रिलेटिव मोशन है वो एक एब्सोल्यूट रिक्वायरमेंट नहीं है। मतलब एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट नहीं है कि भाई अगर कॉइल के थ्रू करंट इंड्यूस होना है तो दोनों के बीच में रिलेटिव मोशन होना चाहिए। नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है। अगर दोनों कॉइल स्टेशनरी हैं तब भी ऐसा पॉसिबल है कि एक कॉइल में इंड्यूस्ड करंट आ जाए, राइट। तो ये तीन फैराडे के सीरीज में एक्सपेरिमेंट्स थे और इन तीनों एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर बेस करके ही Faraday's law of Electromagnetic Induction दिया गया था। तो बच्चों, इससे पहले कि हम Faraday's law of Electromagnetic Induction को डिस्कस करें, बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को परिचित करा लो मैग्नेटिक फ्लक्स के साथ। एब्सोल्युटली, क्योंकि मैग्नेटिक फ्लक्स का एक बहुत बड़ा रोल है Electromagnetic Induction के कॉन्सेप्ट में। अ, तो मैग्नेटिक फ्लक्स होता क्या है? तो अगर डेफिनेशन की बात करें तो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है product of average magnetic field and the perpendicular area into which it penetrates. समझ आया? बहुत ज़्यादा नहीं। ओके, तो जैसे इलेक्ट्रिसिटी में हम बात करते थे इलेक्ट्रिक फ्लक्स की, जो होता था ई डॉट ए, राइट, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का डॉट प्रोडक्ट एरिया वेक्टर के साथ। उसी तरह यहाँ पर मैग्नेटिज्म में हम बात करते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स की, जिसे हम डिनोट करते हैं फाई बी से। जो छोटा वाला सबस्क्रिप्ट में बी है वो बी ये डिनोट करता है कि ये फ्लक्स मैग्नेटिक फ्लक्स है। So phi B mathematically is equal to B dot A. B और ए मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर और एरिया वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट है, ठीक है। तो दो वेक्टर क्वांटिटीज का जो डॉट प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है? वो स्केलर क्वांटिटी होता है, इसीलिए मैग्नेटिक फ्लक्स एक स्केलर क्वांटिटी है। मैथमेटिकली बात करें तो phi B is equal to B dot A, यानी कि बी ए कॉस थीटा। ये थीटा क्या है? Angle between magnetic field vector and area vector, ठीक है। एरिया वेक्टर की जब भी बात होती है, मैं हमेशा इस बात पे स्ट्रेस डालती हूँ कि एरिया वेक्टर, आमतौर पे हम सोचते हैं कि एरिया तो मतलब एरिया है, स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन एरिया वेक्टर की जब हम बात करते हैं तो उसका डायरेक्शन क्या होगा?
सो एरिया वेक्टर का डायरेक्शन हमेशा परपेंडिकुलर टू द एरिया होता है। जैसे अगर मैं इस एरिया की बात कर रही हूँ तो इसका मैग्नीट्यूड तो इसका जितना भी एरिया है वो है, बट इस एरिया वेक्टर की अगर मैं बात करूं तो इसका डायरेक्शन क्या होगा, परपेंडिकुलर टू दिस एरिया। ठीक है, तो बात समझ में आ गई। तो यानी कि यहाँ पर ये जो थीटा है, बी ए कॉस थीटा में जो थीटा है वो थीटा किसके किसके बीच का एंगल है, मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर और एरिया वेक्टर के बीच का एंगल है। क्लियर है? ओके, अब बात करते हैं यूनिट की। एसआई यूनिट की बात करें तो एसआई यूनिट होता है वेबर, अदर यूनिट्स में मैक्सवेल एक पॉपुलर यूनिट है। तो बच्चा बटे मान लो कि सिचुएशन कुछ ऐसा है कि आपके पास एक बड़ा सा सरफेस है और उस सरफेस के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू है वो अलग-अलग जगह पे अलग-अलग वैल्यूज हैं। ठीक है, जैसे मान लो एक डी ए वन एरिया में इसकी वैल्यू है B one, D A two area में इसकी वैल्यू है B two, D A three area में इसकी वैल्यू है B three and so on. मतलब अलग-अलग जगह पे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू अलग-अलग है। तो ऐसे केस में अगर हमें इस पूरे सरफेस का मैग्नेटिक फ्लक्स निकालना हो तो क्या होगा, तो हम क्या करेंगे उस केस में, हम कहेंगे B one dot D A one, उस, उस पर्टिकुलर एरिया का फ्लक्स हो गया, plus B two dot D A two मतलब ए टू एरिया का फ्लक्स हो गया, plus B three dot D A three and so on. यानी कि हम करते हैं summation of B I dot D A I. B I बोले तो कोई भी किसी भी पर्टिकुलर एरिया का जितना मैग्नेटिक फील्ड है, डॉट प्रोडक्ट उस पर्टिकुलर एरिया का जितना भी एरिया है, और उसको हम समेशन कर देंगे फॉर दैट एंटायर सरफेस। तो देखेंगे सबसे पहले Faraday's first law of electromagnetic induction. तो पहला लॉ ये कहता है कि an EMF is induced whenever the amount of magnetic flux linked with the circuit changes. मतलब किसी भी कॉइल के अंदर ईएमएफ इंड्यूस तब होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा तो करंट इंड्यूस होगा, तो किसी भी कॉइल में करंट इंड्यूस तब होगा जब उससे लिंक्ड मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो चेंज होगा। ठीक है, अब फैराडे के एक्सपेरिमेंट के साथ इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं। अब फैराडे के एक्सपेरिमेंट में जब हम मैग्नेट को, मैग्नेट के नॉर्थ पोल को जब हम कॉइल के पास ला रहे थे तो क्या हो रहा था? अब भाई खुद सोच के देखो, मैग्नेट को आप पास लाओगे तो जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो ज़्यादा बढ़ेंगी उस कॉइल के थ्रू, राइट। अब मैग्नेट को कहीं दूर रख दोगे, मतलब कॉइल है दिल्ली में और मैग्नेट है मुंबई में, तो क्या होगा, फ्लक्स इसका क्या होगा, कम होगा, राइट, क्योंकि उसका जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस वो यहाँ तक पहुंच ही नहीं पाएगा। बट यहाँ पे क्या हो रहा है कि मैं इस मैग्नेट को पास लाती जा रही हूँ इसके नॉर्थ पोल को, तो क्या हो रहा है, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस यहाँ से निकल रही हैं वो उस कॉइल के सरफेस के थ्रू भी गुजर रही है, तो number of magnetic field lines increase हो रही है। इस वजह से क्या हो रहा है, जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो भी इंक्रीज हो रहा है। इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है, राइट। मैग्नेटिक फ्लक्स जहां चेंज हो रहा है वहां करंट इंड्यूस हो रहा है, और करंट इंड्यूस जहां हो रहा है वहां गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो कर रहा है।
ठीक उसी तरीके से जब इसी मैग्नेट को मैं दूर लेके जाती हूँ तो क्या हो रहा है, number of magnetic field lines कम हो रहा है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो रहा है। लेकिन वही कम हो या बेसी, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज तो हो रहा है। चूंकि चेंज हो रहा है तो क्या हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है उस सर्किट में, करंट इंड्यूस हो रहा है सर्किट में, गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, लेकिन ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो बच्चों फैराडेज फर्स्ट लॉ ने ये बताया कि मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने से ईएमएफ इंड्यूस होगा, बट सवाल ये उठता है कि कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, उस इंड्यूस्ड ईएमएफ का मैग्नीट्यूड कितना होगा, ये बताया फैराडेज सेकेंड लॉ ने। तो फैराडेज सेकेंड लॉ ये कहता है कि magnitude of induced EMF is equal to the time rate of change of magnetic flux. मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स टाइम के साथ साथ जिस तेजी से चेंज हो रहा होगा वो बताएगा कि ईएमएफ कितना इंड्यूस होगा। अगर इसे हम फैराडे के एक्सपेरिमेंट से रिलेट करें तो हमें याद होगा हमने क्या देखा था कि मैग्नेट को जब हम ज़्यादा तेजी से मूव कर रहे थे तो क्या हो रहा था, मेरा गैल्वेनोमीटर का डिफ्लेक्शन ज़्यादा हो रहा था। जब इसे धीरे धीरे मूव कर रहे थे तो डिफ्लेक्शन भी कम हो रहा था, राइट। तो इसका मतलब है टाइम के साथ साथ मैग्नेटिक फ्लक्स कितना तेजी से चेंज हो रहा है वो बताता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना होगा, राइट। तो इसे हम मैथमेटिकली लिख सकते हैं कि E that is induced EMF is equal to minus d phi by D T. अब यहां पर आ जाता है एक बहुत बड़ा सवाल कि ये माइनस साइन क्यों, माइनस साइन क्या शो कर रहा है? वेल, तो माइनस साइन की अगर मैं बात करूं तो ये ये कहना चाह रहा है कि ये जो ईएमएफ इंड्यूस होता है जिसके वजह से बाद में इंड्यूस्ड करंट पिक्चर में आता है, इनका जो डायरेक्शन होता है वो इस तरीके से होता है कि वो फ्लक्स के इस चेंज को अपोज करता है। मतलब फ्लक्स के चेंज की वजह से ही वो इंड्यूस्ड ईएमएफ आया है, लेकिन वो इंड्यूस्ड ईएमएफ अपना डायरेक्शन ऐसा रखता है कि वो चेंज इन फ्लक्स को अपोज करे। समझ आया? नहीं आया, ज्यादा समझ नहीं आया, राइट। लेकिन ये और अच्छे से हम डिटेल में समझेंगे जब हम डिस्कस करेंगे लेंस लॉ, थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे लेंस लॉ, सो टेंशन मत लो। अभी के लिए आप ये समझ लो कि ये माइनस साइन ये बताता है कि ईएमएफ का जो डायरेक्शन है और चेंज इन फ्लक्स का जो डायरेक्शन है ये दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है, ठीक है। अब मान लो एक ऐसा सिचुएशन आता है जिसमें एक कॉइल है जिस कॉइल में एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं, एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं। द मोमेंट किसी कॉइल में एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं, हर टर्न के साथ जो एसोसिएटेड मैग्नेटिक फ्लक्स है वो तो उतना ही है, राइट। चेंज इन फ्लक्स जो है वो हर टर्न के साथ उतना ही है। तो ऐसे सिचुएशन में जो मेरा इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा that will be equal to minus N d phi by d t. तो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो भी एन टाइम्स हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास कितने टर्न्स हैं, एन ऐसे टर्न्स हैं, राइट। तो इससे आप ये भी कह सकते हो कि इंड्यूस्ड ईएमएफ को अगर आपको बढ़ाना है तो आप क्या कर सकते हो, एक आसान तरीका है कि कॉइल के जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं उसे आप बढ़ा दो, तो एन की वैल्यू बढ़ जाएगी, तो इंड्यूस्ड ईएमएफ भी बढ़ जाएगी। बच्चों अब डिस्कस करेंगे हम एक super duper important topic which is Lenz law. Lenz law से रिलेटेड कई तरह के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं आपके बोर्ड एग्जाम्स में, आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी, ठीक है। तो इससे पहले कि हम लेंस लॉ को समझें, सबसे पहले कुछ बेसिक्स को मजबूत कर लेते हैं, क्योंकि ये बेसिक्स मजबूत रहेंगे तभी लेंस लॉ अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। मान लो आपको कहीं पर भी, बाजार में, मॉल में, स्कूल में, हॉस्पिटल में, कहीं पर भी अगर आपको एक ऐसा कॉयल दिख जाए जिसमें करंट जो है वो एंटी क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज तो पता है ना, घड़ी का कांटा जिस तरफ घूमता है that is clockwise, और घड़ी के कांटे के ऑपोजिट डायरेक्शन में जब कोई घूमता है that is anti clockwise या फिर काउंटर क्लॉकवाइज। ओके, ठीक है। अब जो कि मैं कह रही थी कि मान लो आपको कभी कहीं पर एक कॉयल दिख गया जिसमें करंट मूव कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज, मतलब यूं। अब ये जो मैं दिखा रही हूँ ना डायरेक्शन, ये मैं अपने पर्सपेक्टिव से दिखा रही हूँ, मेरे हिसाब से ये एंटी क्लॉकवाइज है। अब आप मेरे को सामने से देख रहे हो तो हो सकता है कि आपको ये क्लॉकवाइज दिखे, राइट। तो इसीलिए जब आप इस टॉपिक को समझ रहे हो, सा-, मेरे साथ साथ आप खुद भी इसको ट्राई करते रहो, ठीक है। तो मान लो एक कॉयल में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट मूव कर रहा है। अब आप क्या करो, अपना राइट हैंड रूल लगाओ, राइट हैंड लो। अब करंट एंटी क्लॉकवाइज में मूव कर रहा है तो सारे फिंगर्स को एंटी क्लॉकवाइज में कर्ल कर दो। अब आपका थंब किधर शो कर रहा है, आपकी तरफ पॉइंट कर रहा है। सो थंब जो है ये बेसिकली किसका डायरेक्शन बता रहा है, मैग्नेटिक फील्ड का, ठीक है। हमें क्या पता है magnetic field lines north to south जाती है उनका डायरेक्शन। अब अगर मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, इसका मतलब ये नॉर्थ से ओरिजिनेट हो रहे हैं magnetic field lines, which means कि ये वाला जो मेरा कॉइल का फेस है, this face is behaving like a north pole. मैं समझाना ये चाह रही थी कि कभी कहीं पर भी अगर एक कॉइल दिखे जिसमें करंट एंटी क्लॉकवाइज में मूव कर रहा है, तो आप हमेशा समझ लो कि वो वाला कॉइल का जो फेस है, that face of the coil will behave like north pole. और इसका एक बहुत ही प्रसिद्ध, बहुत ही पॉपुलर मेमोरी टिप है जो आपने अपने टेक्स्ट बुक्स में भी देखा होगा। एक एन लिखा हुआ रहता है और एन के दोनों एंड्स को यूं घुमा दिया जाता है तो वो एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। इससे हम ये याद रख सकते हैं कि नॉर्थ पोल मतलब एंटी क्लॉकवाइज, मतलब किसी भी कॉइल में अगर एंटी क्लॉकवाइज करंट मूव कर रहा है, मतलब वो वाला face of that coil is behaving like a north pole. And obviously इसका रिवर्स भी ट्रू होगा, यानी कि अगर किसी कॉइल में करंट क्लॉकवाइज मूव कर रहा है तो वो वाला फेस जो है उस कॉइल का, that will behave like a south pole. इसीलिए आप देखो एस के दोनों एंड्स को अगर आप यूं घुमा दोगे तो वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करता होता है, विच रिमाइंड्स अस कि साउथ पोल मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करंट।
लेकिन साउथ पोल और क्लॉकवाइज डायरेक्शन करंट, ये सच है क्या? राइट हैंड रूल लगा के देखें, देख लो किसे डर लगता है। तो करंट मान लो एक कॉइल में मूव कर रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, मतलब इस डायरेक्शन में, तो राइट हैंड रूल में जैसे ही लगाऊँगी तो मेरा देखो थंब इधर पॉइंट कर रहा है, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ये है, यानी कि ये वाला जो है, ये ये वाला मैग्नेटिक फील्ड है, यानी कि ये वाला फेस क्या है, नॉर्थ पोल है, यानी कि जो फेस को मैं देख रही हूं इधर से that is the south pole, correct. क्योंकि यहां पर मैं जिस फेस की बात कर रही हूं that is the face which I am seeing. जैसे जब काउंटर क्लॉकवाइज मूव कर रहा था तो मैं ये वाला फेस देख रही थी, तो ये फेस बिहेव कर रहा था नॉर्थ की जगह, इसीलिए देखो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस नॉर्थ से निकल के आ रहे थे। जब मैं ऐसे देख रही हूँ तो मैं तो ये वाला फेस देख रही हूँ, right, but magnetic field lines पीछे की तरफ जा रहे हैं, यानी कि जिस फेस को मैं देख रही हूँ इधर, that face is south pole. ठीक है, क्लियर हो गया ये, दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट। तो अब शुरू करेंगे लेंस लॉ। तो लेंस लॉ कहता क्या है? लेंस लॉ ये कहता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ की पोलैरिटी कुछ ऐसी होती है सच that जो इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन हो वो मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को अपोज करता है। समझ आया? नहीं आया? थोड़ा समझ आया? ओके, अच्छे से समझेंगे। अब देखो, जहां इंड्यूस्ड ईएमएफ है कॉइल में, तो इट्स इंड्यूस्ड ईएमएफ से क्या होगा, एक इंड्यूस्ड करंट आएगा। इनफैक्ट उस कॉइल में इंड्यूस्ड करंट होता है तभी तो गैल्वेनोमीटर आपको डिफ्लेक्शन शो करता है, है ना। अब सवाल है यहाँ पर, लेंस लॉ जो है ये हमें बताता है कि इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कैसा होगा। तो उसका जवाब लेंस लॉ देता है ये बोल के कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन ऐसा होगा ताकि ये मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज को अपोज करे। मतलब यार हमने पढ़ा था कि मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज होता है तभी इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस होता है। अब हम पढ़ रहे हैं कि इंड्यूस्ड करंट अपना डायरेक्शन ऐसे रखता है ताकि वो मैग्नेटिक फ्लक्स के उस चेंज को अपोज कर सके। तो इसका मतलब कहानी कुछ ऐसी है कि जिसने पैदा किया हमने उसी को अपोज कर दिया। It is like that. ये इंड्यूस्ड करंट को पैदा किसने किया? Change in flux. But ये इंड्यूस्ड करंट किसको अपोज कर रहा है? Change in flux, right. जिसने इसको प्रोड्यूस किया उसी को ये अपोज करते हुए अपना डायरेक्शन रखता है। ठीक है, अब इसको अच्छे से समझेंगे, ठीक है, कैसे? फैराडे के एक्सपेरिमेंट के थ्रू। ठीक है, फैराडे के एक्सपेरिमेंट में हमने क्या किया था, एक कॉइल लिया था जो गैल्वेनोमीटर से कनेक्टेड था, एक बार मैग्नेट लिया था, ठीक है ना, और बार मैग्नेट का जो नॉर्थ पोल था उसको हम क्या कर रहे थे, उसको हम कॉइल के पास लेकर जा रहे थे। जैसे ही हम इसके नॉर्थ पोल को कॉइल के पास लेकर जा रहे थे तो क्या हो रहा था, नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस उस कॉइल के थ्रू इंक्रीज हो रहे थे, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रहा था, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रहा था, चेंज इन फ्लक्स, उसकी वजह से क्या हो रहा था, कॉइल में इंड्यूस्ड करंट आ रहा था, जिसकी वजह से गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो कर रहा था। यहां तक की कहानी हमें पता है, ठीक है, ओके। अब करंट का डायरेक्शन कैसा होगा? करंट का डायरेक्शन ऐसा होगा कि वो इस फ्लक्स का जो इंक्रीज है इसको अपोज करे।
करंट को प्रोड्यूस किसने किया? इंक्रीज इन फ्लक्स ने। अब ये करंट कैसे डायरेक्शन में प्रोड्यूस होगा? सच that flux जो है इंक्रीज होने की बजाय डिक्रीज हो। ठीक है, अब आप खुद सोच के देखो, अगर ये मैग्नेट यूँ पास मूव करता चला जाएगा कॉइल के तो क्या होगा? फ्लक्स तो बढ़ता ही चला जाएगा। तो मेरा इंड्यूस्ड करंट जैसे ही इसमें प्रोड्यूस होने लगा कॉइल में, तो ये इंड्यूस्ड करंट क्या चाहेगा कि भाई ये मैग्नेट मेरे से दूर चला जाए, है ना। अगर इस मैग्नेट को इस कॉइल से दूर जाना है तो दोनों के बीच में रिपल्शन होना चाहिए। रिपल्शन कब होता है? जब लाइक पोल्स होते हैं। इस मैग्नेट का ये नॉर्थ पोल है, अगर इस कॉइल का ये फेस भी नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करे तभी उसी केस में दोनों के बीच में रिपल्शन होगा और ये मैग्नेट इससे दूर चला जाएगा, है ना। तो अब इस कॉइल के फेस को नॉर्थ पोल होने के लिए इस कॉइल में करंट किस डायरेक्शन में फ्लो करना चाहिए? अभी अभी पढ़ा था, नॉर्थ पोल, एन मतलब एंटी क्लॉकवाइज एब्सोल्युटली। तो इसका मतलब इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कैसा होना चाहिए? Anti clockwise, spot on. समझ आया कैसे हम डिसाइड करते हैं कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा? बिल्कुल क्लियर हो गया, अमेजिंग। तो चलो दूसरा एक्सरसाइज भी ट्राई करते हैं। अब मैंने बोला कि ठीक है, एक काम करते हैं, अब मान लेते हैं मेरा दूसरा सिचुएशन है, सिचुएशन ही दूसरा है कि मैं इस मैग्नेट को कॉइल से दूर लेके जा रही हूं, ठीक है, दूर लेके जा रही हूं तो क्या हो रहा है? नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस इस कॉइल के थ्रू कम हो रहे हैं, मैग्नेटिक फ्लक्स कम हो रहा है, तो डिक्रीज इन फ्लक्स की वजह से इस कॉइल में इंड्यूस्ड करंट है, ठीक है। अब इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कैसा होगा ताकि ये डिक्रीज इन फ्लक्स को अपोज कर सके, यानी कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा कि इसका जो फ्लक्स है ये इंक्रीज होने लगे। फ्लक्स इंक्रीज कब होगा? जब ये मैग्नेट इस कॉइल के करीब आएगा। मैग्नेट कॉइल के करीब कब आएगा? जब दोनों के बीच में अट्रैक्शन होगा। मैग्नेट का ये वाला नॉर्थ पोल है, इसको कौन अट्रैक्ट कर सकता है? South pole. तो अट्रैक्शन तभी हो सकता है जब इस कॉइल का ये वाला फेस साउथ पोल की तरह बिहेव करे। साउथ पोल मतलब करंट इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। तो इस सिचुएशन में यहां पर जो इंड्यूस्ड करंट होगा वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इंड्यूस होगा। क्लियर है? आई होप विद दिस अब किसी को कोई डाउट नहीं है लेंस लॉ समझने में। लेकिन हमारा सवाल अभी भी वही है कि यार ये बहुत ही अजीब बात है कि जिसने इंड्यूस्ड करंट को पैदा किया, इंड्यूस्ड करंट ने उसी का अपोज कर दिया। मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज हो रहा था तभी तो इंड्यूस्ड करंट बना था, लेकिन इंड्यूस्ड करंट इस डायरेक्शन में बना ताकि वो मैग्नेटिक फ्लक्स को घटाते चला जाए। तो ये ऑपोजिशन क्यों, ऐसा ऑपोजिशन क्यों करता है इंड्यूस्ड करंट?
इसे समझते हैं। मान लो थोड़ी देर के लिए, बिल्कुल थोड़ी देर के लिए ही ये बात मानना है कि लेट्स से कि इंड्यूस्ड करंट जो है वो चेंज इन फ्लक्स को अपोज नहीं करता है, मान लेते हैं अभी थोड़ी देर के लिए। तो थोड़ी ही देर के लिए हम ये मान लेते हैं कि भाई जैसे जैसे हम इस मैग्नेट के नॉर्थ पोल को कॉइल के पास लेके आते हैं तो हम मान लेते हैं कि करंट जो है वो क्लॉकवाइज प्रोड्यूस हो रहा है, मतलब इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्लॉकवाइज है। हमने ये सिर्फ मान लिया अभी के लिए। चूंकि इंड्यूस्ड करंट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, ठीक है, उसका मतलब है कि इस लूप का फेस कैसे बिहेव कर रहा है, साउथ पोल की तरह। ये मेरा नॉर्थ पोल है तो क्या होगा, इनके बीच में अट्रैक्शन बढ़ेगा, तो मतलब मेरा ये मैग्नेट इसके पास जाता जाएगा। अगर मैग्नेट यूं ही इसके पास ही जाता जाए तो क्या होगा, magnetic number of magnetic field lines उस कॉइल के थ्रू बढ़ता चला जाएगा, मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ता चला जाएगा और इंड्यूस करंट प्रोड्यूस होता रहेगा, and then there is no end to it, right? क्योंकि मतलब अगर ये बढ़ता ही चला जाएगा एनर्जी, तो भाई इतनी एनर्जी आएगी कहाँ से? Law of conservation of energy नाम की भी कोई चीज होती है, है कि नहीं? तो इतनी एक्स्ट्रा एनर्जी कहाँ से आएगी? करेक्ट, समझ रहे हो बात को? तो इसीलिए जैसे मतलब इट इज लाइक, uh, कैसे समझाऊं, it is like let us suppose कि आप बहुत पैसे खर्च करते हो, ठीक है, आप बहुत पैसे खर्च करते हो, तो आप हर दिन जो है सौ रुपए खर्च कर रहे हो, हर दिन, ठीक है, every day you are spending hundred rupees, ठीक है, लेकिन आप कुछ कमा नहीं रहे हो, आप हर दिन सिर्फ सौ रुपए खर्च कर रहे हो, हर दिन सौ रुपए आज, सौ रुपए कल, फिर दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हर दिन के साथ आपका सौ सौ रुपए और खर्च होता जा रहा है। अब मान लो आपके पापा ने आपको जितना भी पॉकेट मनी दिया था, ऐसे करते करते दस दिन, बीस दिन, पचास दिन में वो खत्म हो जाएगा। उसके बाद जितने भी प्रॉपर्टी आपके पापा ने आपके लिए छोड़ के गई है वो खत्म होने लगेगा। उसके बाद जितनी प्रॉपर्टी आपके दादा ने आपके लिए छोड़ के गई थी वो खत्म होने लगेगा। तो लास्ट में जाके क्या होगा, मतलब there is no more fund with you, right? So this can't go on. लेकिन अगर ऐसा हो कि ठीक है आप हर दिन सौ रुपए खर्च करते हो, लेकिन आप हर दिन सौ रुपए या दो सौ रुपए कमाते भी हो, उस केस में क्या होगा, एक तरफ आप खर्च कर रहे हो, दूसरे तरफ आप पैसे ला रहे हो, एक तरफ खर्च कर रहे हो, दूसरे तरफ ला रहे हो, एक तरफ खर्च कर रहे हो, दूसरे तरफ ला रहे हो, right? So that seems sustainable, ये ज्यादा सस्टेनेबल मॉडल है, राइट? तो वैसा ही कुछ यहां पर भी है। अब ये जो इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस हो रहा है, अगर वो induced current change in flux को अपोज नहीं करेगा तो हमारा जो law of conservation of energy है ना, वो लॉ ही वायलेट हो जाएगा, which is practically not possible. तो इसीलिए हम देखते हैं कि जो हमारा इंड्यूस्ड करंट प्रोड्यूस होता है उसका डायरेक्शन ऐसा होता है कि वो चेंज इन फ्लक्स को अपोज करे। और यही बहुत इंपॉर्टेंट, इसी बात को बताया था किसने, लेंस लॉ ने। तो चलो बच्चों कुछ ऐसे सिचुएशंस देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला सिचुएशन के तौर पर हम ये एग्जांपल लेते हैं। लेट्स से कि एक मैग्नेटिक फील्ड है, क्रॉस जब भी रहता है इसका मतलब है मैग्नेटिक फील्ड नीचे की तरफ है, मतलब जो भी प्लेन है उस प्लेन के नीचे की तरफ है या पीछे की तरफ है इस केस में।
ठीक है, और यहाँ पर है ये ऑरेंज कलर का एक लूप है जो let us से कि वेलोसिटी v के साथ इस मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एंटर कर रहा है। ठीक है, ये मेरा सिचुएशन है। अब मुझे बताना है क्या, मुझे तो भाई यही टॉपिक पे बात करना है कि जो इंड्यूस्ड करंट होता है ये हमेशा ऑपोज करता है चेंज इन फ्लक्स, है ना। तो इस सिचुएशन में देखते हैं क्या होता है। अब जैसे ही ये लूप जो है मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घुस रहा है तो मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा इस लूप के थ्रू, इंक्रीज होगा ऑब्वियसली, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घुस रहा है तो नंबर ऑफ मैग्नेटिक लाइंस भी बढ़ जाएंगे, राइट। तो एज अ रिजल्ट इसका मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ेगा, ठीक। तो मतलब एज दिस लूप एंटर्स जो मैग्नेटिक फ्लक्स है दैट इंक्रीजेस। ओके, हमने अभी अभी क्या पढ़ा कि भैया चेंज इन फ्लक्स जैसे ही होता है तो करंट इंड्यूस हो जाता है। अब मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़ रहा है, मतलब चेंज तो हो रहा है ना भाई, तो मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, होगा इंड्यूस्ड करंट। अब वही अहम सवाल कि इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा। अब देखो यहाँ पर इस मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से जो इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट हो रहा है या जो इंड्यूस्ड फ्लक्स जनरेट हो रहा है उसका डायरेक्शन कैसा होगा, ऐसा होगा ताकि ये मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज ना हो बल्कि ये डिक्रीज हो, राइट। क्योंकि कॉज क्या है यहाँ पे, मैग्नेटिक फ्लक्स का इंक्रीज होना। तो जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है या जो इंड्यूस्ड करंट है वो उस चेंज को अपोज करेगा, यानी कि वो मैग्नेटिक फ्लक्स को घटाना चाहेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या है, एग्जिस्टिंग मैग्नेटिक फ्लक्स नीचे की तरफ था, है ना, मतलब मैग्नेटिक फील्ड नीचे की तरफ था। अगर मैं इसे और ज्यादा, अगर इंड्यूस्ड फ्लक्स भी नीचे की तरफ ही होगा तो क्या होगा, ये बढ़ेगा, राइट। मतलब let us suppose नीचे की डायरेक्शन में 10 टेस्ला था, अभी नीचे की डायरेक्शन में और तुमने 5 टेस्ला लगा दिया तो क्या होगा, बढ़ेगा। बट मुझे इसको बढ़ाना नहीं है, मुझे क्या करना है, मुझे इसको घटाना है। तो इसीलिए इस केस में जो मेरा इंड्यूस्ड फ्लक्स होगा उसका डायरेक्शन कैसा होगा, ऊपर की तरफ होगा, इसके ऑपोजिट। मतलब भाई तू नीचे जा रहा है 10, मैं तुझे ऊपर 5 खींच के ले आऊंगा, मतलब मैं तुम्हें अपोज करूंगा, करेक्ट। तो इंड्यूस्ड फ्लक्स का डायरेक्शन अगर अपवर्ड है तो आप मुझे बताओ करंट का डायरेक्शन क्या होगा, राइट हैंड रूल लगाओ। देखो फ्लक्स अगर ऊपर की तरफ है तो करंट का direction what is this, this is anti clockwise, right. तो यहां पर इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन हो जाएगा एंटी क्लॉकवाइज।
ठीक है, तो इस एग्जाम्पल से थोड़ा आइडिया लगा कि कैसे लेंस लॉ के बेसिस पर हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि भाई डायरेक्शन क्या होगा इंड्यूस्ड करंट का। ठीक है, एक एग्जाम्पल और लेते हैं, मतलब इसी सिचुएशन को लेते हुए हम अब एक ऐसा एग्जाम्पल लेंगे जिसमें लूप जो है वो मैग्नेटिक फील्ड से बाहर जा रहा है। तो चलो अब हमने सिचुएशन को थोड़ा सा पलट दिया। अब हमने क्या किया, हमने बोला लूप जो है फिलहाल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर है और ये मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रहा है विथ वेलोसिटी v। ठीक है, ओके, तो जब ये मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रहा है, सोच के देखो तो क्या होगा, जैसे जैसे मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकलेगा तो इसका मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज होगा, करेक्ट। तो यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स क्या होगा, तो मैग्नेटिक फ्लक्स यहाँ पर डिक्रीजेस। अब भाई डिक्रीज हो चाहे इंक्रीज, चेंज इन फ्लक्स तो हो रहा है, चेंज इन फ्लक्स हो रहा है तो क्या इंड्यूस होगा, करंट इंड्यूस होगा। ठीक है, सवाल वही है कि इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज हो रहा है, तो जो इंड्यूस्ड ईएमएफ या इंड्यूस्ड करंट होगा उसका एम क्या होगा, इस चेंज को अपोज करना, यानी कि वो चाहेगा कि मैग्नेटिक फ्लक्स बढ़े, राइट। तो मैग्नेटिक फ्लक्स को बढ़ाने के लिए ये क्या करेगा यार, मैग्नेटिक फ्लक्स का जो डायरेक्शन है, फील्ड का जो डायरेक्शन है वो डाउनवर्ड है। ये बोलेगा कि भाई मुझे जो है ना इसको और बढ़ाना है, तो यानी कि we will continue to give more magnetic field downward में ही। जैसे डाउनवर्ड अगर पहले टेन टेस्ला था और पाँच देते हैं और दस देते हैं, राइट, ताकि मैग्नेटिक फ्लक्स और इंक्रीज हो। तो इसीलिए इंड्यूस्ड फ्लक्स का डायरेक्शन हो जाएगा डाउनवर्ड। डाउनवर्ड अगर इंड्यूस्ड फ्लक्स है, राइट हैंड रूल लगाओ, देखो चारों फिंगर्स किधर कर्ल हो रहे हैं, क्लॉकवाइज हो रहे हैं, तो इसका मतलब इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन हो जाएगा क्लॉकवाइज। ठीक है, तो इन दोनों एग्जाम्पल से हमें थोड़ा बहुत आइडिया लग गया कि लेंस लॉ को कैसे अप्लाई करते हैं हम डिफरेंट सिचुएशंस पे। तो बच्चों अभी तक हमने देखा कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन पता करने के लिए हम यूज करते हैं लेंस लॉ का। इसके अलावा भी एक और रूल है जिसे हम कहते हैं Fleming's right hand rule. Fleming's right hand rule से भी हम इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन पता कर सकते हैं, हालांकि Lenz law is always preferred. तो चलो इसी बहाने फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल भी देख लेते हैं। ठीक है, तो हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। उससे पहले देख लो कि फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल कहता क्या है। फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल कहता है कि आप अपना राइट हैंड लो, उसको इस पैटर्न में अरेंज करो ताकि आपके जो ये तीनों थंब, फर्स्ट फिंगर और मिडिल फिंगर जो है, ये तीनों एक दूसरे से यूं परपेंडिकुलर अरेंज्ड हो। ठीक है, ये कहता है कि आपका ये जो थंब है ये आपको बताता है डायरेक्शन ऑफ मोशन, पार्टिकल जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसका मोशन बताता है थंब। जो फर्स्ट फिंगर है वो बताता है फील्ड का डायरेक्शन, ठीक है, और जो मिडिल फिंगर है वो बताता है करंट का डायरेक्शन। तो मतलब अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता है और अगर आपको वो कॉइल या वो पार्टिकल किस डायरेक्शन में मूव कर रहा है वो पता है, तो आप करंट का डायरेक्शन निकाल सकते हो। ठीक है, तो चलो एक एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। तो हम हमारा वही स्टैंडर्ड एग्जाम्पल लेंगे। Let us suppose कि ये मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड किधर है, नीचे की तरफ क्रॉस है, ठीक है, और ये मेरा एक लूप है जो वेलोसिटी v के साथ इसके अंदर जा रहा है, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसी सिचुएशन को लेंस लॉ के हेल्प से देखा था कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा। यहाँ पर उसी एग्जाम्पल को देखेंगे फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल से। तो चलो मैं अपना राइट हैंड उठाती हूँ। अब अच्छे से करते रहो ये अपने आप से, ठीक है। तो अभी जैसे देखो वेलोसिटी का डायरेक्शन इधर है, ठीक है। तो सबसे पहले वेलोसिटी मेरा कौन सा फिंगर बताएगा, मेरा थंब बताएगा velocity. So this is my thumb, तो यानी कि थंब को मुझे वेलोसिटी के साथ अलाइन करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। तो थंब को मैंने इधर कर दिया अलाइन, देखो मेरा थंब जो है वो वेलोसिटी की तरफ अलाइंड है। अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड बताएगा मेरा फर्स्ट फिंगर, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड तो इस प्लेन के अंदर है, तो इसीलिए मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऐसा हो जाएगा। तो देखो करंट का डायरेक्शन कैसे आ रहा है, करंट का डायरेक्शन नीचे की तरफ आ रहा है, है ना। तो इसका मतलब ये जो लूप है, इस लूप में इधर करंट इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा। बात समझ में आई? तो इस डायरेक्शन में फ्लो करेगा मतलब करंट कैसे फ्लो करेगा, यूं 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 यूं, ऐसे ऐसे फ्लो करेगा। एंड that is what, ऐसे ऐसे फ्लो करना इज एंटी क्लॉकवाइज। तो करंट यहां पर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में फ्लो करेगा। एंड पिछले बार जब हमने लेंस लॉ के हेल्प से, अ, डायरेक्शन डिटरमाइन किया था, तब भी हमने देखा था कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज था। अब दूसरा वाला एग्जाम्पल देखते हैं। तो चलो बच्चों अब देखते हैं दूसरा सिचुएशन जहां पे ये मैग्नेटिक फील्ड है, अब मेरा लूप अंदर से बाहर की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो मैं अपना राइट हैंड लेती हूँ और देखो वेलोसिटी, वेलोसिटी कौन सा वाला फिंगर बताएगा मुझे, थंब। तो देखो थंब बता रहा है कि ये जा रहा है इस तरफ, मतलब थंब को मुझे इस वेलोसिटी के अलोंग अलाइन करना है, ओके। लेकिन जो मैग्नेटिक फील्ड है वो पीछे की तरफ है, मैग्नेटिक फील्ड बताएगा मेरा ये वाला फिंगर, तो यानी कि इसको ऐसे अलाइन कर दो, राइट। तो देखो मैग्नेटिक फील्ड पीछे की तरफ, थंब जो है वो वेलोसिटी की तरफ। तो मेरा जो मिडिल फिंगर है वो ऊपर की तरफ दिखा रहा है, यानी कि जो करंट का डायरेक्शन है वो इधर होगा, करंट जो है वो इधर मूव करेगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये करंट कैसे फ्लो करेगा, ऐसे फ्लो करेगा, right, which is what, which is clockwise. तो यानी कि इस केस में इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन होगा क्लॉकवाइज। तो मैं एक बार दोबारा बता रही हूँ कि हालांकि फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल भी एक तरीका है जिससे हम इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन निकाल सकते हैं, बट आपको जब भी इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन निकालना हो तो ज़्यादा इफेक्टिव तरीका लेंस लॉ ही होता है। तो चलो बच्चों कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं और इंड्यूस्ड करंट के कॉन्सेप्ट को थोड़ा और मजबूत करते हैं, ठीक है। तो हमारा example number one, let's say a closed loop is held stationary between the north and south poles of permanent magnets. Can we hope to generate electric current by using very strong magnets? मतलब ये जो कॉइल है जिसको हमने नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में रखा हुआ है, क्या इस कॉइल में हम करंट जनरेट कर सकते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग मैग्नेट्स का यूज करके?
सोचो। And obviously the answer is no, हम नहीं कर सकते हैं करंट इंड्यूस। करंट इंड्यूस कब कब होता है? जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है। इस केस में चूंकि उस कॉइल को हमने बिल्कुल स्टेशनरी रखा हुआ है, so the number of magnetic lines passing through the coil is just the same. तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है उस कॉइल के थ्रू उसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है, इसीलिए उसमें कोई करंट इंड्यूस नहीं होगा, नो मैटर हम कितना भी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट यूज कर लें। तो चलो बच्चों, अब लेते हैं हम एग्जाम्पल नंबर टू। तो लेट्स से एक ऐसा सिचुएशन है जिसमें हमारे पास दो लूप है, एक रेक्टेंगुलर लूप है और एक सर्कुलर लूप है, और ये दोनों ही लूप एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड रीजन से मूव करके बाहर एक फील्ड फ्री रीजन में जा रहा है, और ये दोनों ही लूप जा रहे हैं विद कांस्टेंट वेलोसिटी v। ठीक है, अब आपको बताना ये है कि इन दोनों में से किस लूप में जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा वो कांस्टेंट होगा, राइट? मतलब पूछने का मतलब ये है कि इनमें से कौन सा वो लूप है जिसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ टाइम के साथ साथ चेंज नहीं होगा और कौन सा वो लूप है जिसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ टाइम के साथ साथ चेंज होगा। ठीक है, तो चलो देखते हैं सबसे पहले कि इस सिचुएशन में हो क्या रहा है। सबसे पहले तो ईएमएफ इंड्यूस कब होता है? जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है। E is equal to minus d phi by d t. ठीक है, फाई क्या होता है? B dot A, that is B A cos theta. अब फ्लक्स को चेंज होने के लिए या तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो या एरिया चेंज हो या फिर थीटा चेंज हो, है ना। तो सबसे पहले बात करते हैं मैग्नेटिक फील्ड की। तो भाई यहाँ पर तो साफ-साफ बता दिया गया है कि time independent uniform magnetic field है, तो यानी कि मैग्नेटिक फील्ड का टाइम से कोई लेना देना नहीं है, तो मैग्नेटिक फील्ड का पत्ता कट, कट गया। अब बात करते हैं थीटा की। सो थीटा को भी अगर देखा जाए तो थीटा थ्रू आउट कांस्टेंट है, टाइम के साथ साथ थीटा चेंज नहीं हो रहा है। कैसे? मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पूरा टाइम नीचे की तरफ है। अगर एरिया वेक्टर की बात करें तो लूप चूंकि यूं जा रहा है तो इसका जो एरिया वेक्टर है उसका डायरेक्शन भी थ्रू आउट कांस्टेंट है, तो एरिया वेक्टर और मैग्नेटिक फील्ड के बीच का जो एंगल है दैट इज थीटा, वो थ्रू आउट कांस्टेंट है। तो यानी कि थीटा का भी पत्ता कट गया, तो बचा क्या? एरिया। अब देखो जैसे जैसे ये लूप मैग्नेटिक फील्ड से बाहर निकल रहा है इसका एरिया चेंज हो रहा है विथ टाइम। क्यों? मान लो ये एक लाइन है, इसके इस तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, उस तरफ मैग्नेटिक फील्ड नहीं है। ठीक है, अब मान लो ये मेरा लूप है, जैसे जैसे ये लूप मैग्नेटिक फील्ड रीजन से निकल रहा है तो देखो क्या हो रहा है, जो इसका एरिया मैग्नेटिक फील्ड के अंदर है वो धीरे धीरे कम हो रहा है, यानी कि एरिया जो है वो टाइम के साथ चेंज हो रहा है। क्योंकि एरिया चेंज हो रहा है इसीलिए मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज हो रहा है और इसीलिए ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है।
तो यहाँ तक हमें ये समझ में आ गया कि भाई चाहे सर्कुलर लूप हो या रेक्टेंगुलर लूप हो, दोनों में ही ईएमएफ इंड्यूस तो हो रहा है। अब जानना ये है कि ये जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है क्या ये कांस्टेंट है या नहीं। तो आप खुद बताओ ये कांस्टेंट ईएमएफ है या नहीं, ये किस पे डिपेंड करेगा? ये डिपेंड करेगा कि जो D A by D T है, मतलब जो चेंज इन एरिया है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, वो कांस्टेंट है या नहीं, है ना। अगर D A by D T constant हुआ तो ईएमएफ भी कांस्टेंट होगा, अगर D A by D T constant नहीं हुआ तो ईएमएफ भी कांस्टेंट नहीं होगा। तो चलो दोनों ही लूप में इसको एनालाइज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेक्टेंगुलर लूप की, ठीक है। तो लेट अस सपोज ये जो रेक्टेंगुलर लूप है ये मैग्नेटिक फील्ड के रीजन से फील्ड फ्री रीजन में जा रहा है, ठीक है। तो जब ये इस तरीके से जा रहा है तो हो क्या रहा है, अगर देखो तो इसका जो एरिया है वो चेंज हो रहा है विथ टाइम, मतलब जैसे जैसे ये यूं मूव कर रहा है, देखो इतना एरिया बाहर चला गया, फिर इतना चला गया, फिर इतना चला गया, फिर इतना चला गया, तो मतलब ऐसे ऐसे करके धीरे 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 करके ये पूरा एरिया फील्ड रीजन से बाहर चला जा रहा है। बट यहाँ पर ये जो थोड़ा सा एरिया बाहर जा रहा है, हर बार उतना ही एरिया धीरे धीरे बाहर जा रहा है। अब ये जो फल्ली यहाँ से आप लोगे और ये जो पीस यहाँ से आप लोगे, दे आर सेम, राइट। तो इस वजह से जो D A by D T है, एरिया का जो चेंज है टाइम के साथ every time, that is constant. तो यानी कि रेक्टेंगुलर लूप के केस में इंड्यूस्ड ईएमएफ कांस्टेंट होगा। दूसरी तरफ अगर बात करें सर्कुलर लूप की, तो मैं अपने घर से ना सामान इकट्ठा कर रही हूँ, कहाँ से मुझे रेक्टेंगुलर लूप मिल जाए और कहाँ से circular loop. So anyways this is our circular loop. तो ये सर्कुलर लूप अगर मैग्नेटिक फील्ड रीजन से फील्ड फ्री रीजन में जाएगा तो क्या होगा, देखो धीरे धीरे करके पहले इतना, फिर इतना, फिर इतना, फिर इतना, धीरे धीरे निकलता जा रहा है रीजन से। लेकिन यहाँ पे खास बात यह है कि देखो ये वाला एरिया और इसके बगल वाला एरिया बराबर नहीं है, उसके बगल वाला एरिया बराबर नहीं है। तो इसका मतलब है D A by D T जो है वो हर बार कांस्टेंट नहीं है, क्योंकि हर फल्ली का जो एरिया है वो अलग है। क्यों अलग है? Because of its shape, circle के शेप की वजह से ऐसा है, राइट। तो इसका मतलब सर्कुलर लूप के केस में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो कांस्टेंट नहीं होगा। तो बच्चों इंड्यूस्ड ईएमएफ के बारे में इतनी सारी बातें की हमने, तो अब ये देखते हैं कि कितने मेथड्स होते हैं टू प्रोड्यूस इंड्यूस ईएमएफ। जाहिर सी बात है इंड्यूस्ड ईएमएफ कब प्रोड्यूस होता है? जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स यानी कि फाई क्या होता है? B dot A, that is B A cos theta. तो फ्लक्स जो है ये तीन चीजों पे डिपेंडेंट है, बी, ए और थीटा। तो जाहिर सी बात है कि ईएमएफ को प्रोड्यूस करने के लिए एक पहला ऑप्शन हमारे साथ हो सक, हमारे पास ये हो सकता है कि हम वैरी कर दें मैग्नेटिक फील्ड को, बी को ही चेंज कर दें। दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि हम वैरी कर दें एरिया को, ए को चेंज कर दें। तीसरा ऑप्शन हो सकता है कि हम ओरिएंटेशन को चेंज कर दें, यानी कि थीटा को चेंज कर दें। थीटा किसका ओरिएंटेशन है? कॉइल का orientation with respect to the magnetic field, या तो हम उसी को चेंज कर दें। तो इन तीनों में से किसी भी एक को चेंज करके हम इंड्यूस्ड ईएमएफ प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो अब थोड़ा सा और डिटेल में झांक के देखते हैं कि एरिया को वैरी करके हम कैसे इंड्यूस ईएमएफ प्रोड्यूस करते हैं।
ठीक है, इसे हम थोड़ा डिटेल में इसलिए भी देख रहे हैं क्योंकि इस तरह के ईएमएफ के लिए एक और टर्म यूज होता है which is called motional EMF. क्या होता है ये, चलो देखें। तो सबसे पहले सिचुएशन देख लेते हैं, हमारा सिचुएशन क्या है। सीन कुछ ऐसा है कि एक मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, और एक कंडक्टर है हमारे पास, एक स्ट्रेट कंडक्टर है, लेट्स से पी क्यू, ठीक है, और उस वो कंडक्टर जो है वो इस तरीके से मैग्नेटिक फील्ड के अंदर यूं मूव कर रहा है, ठीक है, ओके। लेट अस सपोज कि उस कंडक्टर का लेंथ है एल, तो जब उसकी मूवमेंट हो रही है anyways that L is fixed, L constant ही रह रहा है। चेंज क्या हो रहा है, जब वो यूं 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 मूव कर रहा है तो जो एक्स की वैल्यू है वो चेंज हो रहा है, है ना, जब जैसे जैसे वो अंदर आएगा तो एक्स की वैल्यू चेंज होगी, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पे हो क्या रहा है। तो बात करते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स की। मैग्नेटिक फ्लक्स फाई क्या होता है, बी डॉट ए, यानी कि बी ए कॉस थीटा। यहाँ पर बी क्या है, बी कांस्टेंट है, बी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है इस मूवमेंट से, कंडक्टर के मूव करने से। ए की अगर हम बात करें तो ए क्या हो जाएगा, किसी भी रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, तो यहाँ पे हो जाएगा एल इंटू एक्स। अब एल जैसा कि मैंने बोला कांस्टेंट ही रहेगा, एक्स लेकिन वैरी करेगा। थीटा की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं मैग्नेटिक फील्ड दिया हुआ है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अगर ये एरिया का अगर हम देखें, जो एरिया वेक्टर है उसका भी अगर हम एंगल देखें तो हम देखते हैं कॉस थीटा की जो वैल्यू है दैट इज जीरो डिग्री, जिसके वजह से हमारा कॉस थीटा इज वन, ठीक है, दोनों सेम डायरेक्शन में है, ओके, ये भी समझ आ गया। तो मतलब कुल मिला के magnetic flux phi is equal to B L X. अब इसमें बी कांस्टेंट है, एल कांस्टेंट है, वैरी हो रहा है सिर्फ एक्स। अब इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालो, induced EMF is minus d phi by d t. तो d phi by d t जैसे ही करेंगे तो मुझे क्या मिलेगा, B into L d x by d t. D x by d t क्या होगा, change in displacement with time, उसे हम क्या कहते हैं, वेलोसिटी ऑफ कोर्स। तो E M F is equal to B L V, और इस इंड्यूस्ड ईएमएफ को हम कहते हैं मोशनल ईएमएफ। क्यों? क्योंकि ये ईएमएफ जो इंड्यूस होता है किसकी वजह से होता है, मोशन ऑफ द कंडक्टर की वजह से होता है, and that's why the name motional EMF. तो चलो बच्चों देखते हैं पहला सवाल। तो क्वेश्चन कहता है कि a small piece of metal wire is dragged across the gap between the pole pieces of a magnet in 0.5 second. मतलब मैग्नेट के नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में से एक मेटल को हमने ड्रैग किया, मतलब अंदर से लेके बाहर तक लेके चले गए उस दोनों मैग्नेटिक फील्ड के बीच में। The magnetic flux between the pole pieces is known to be 8 into ten to the power minus four weber. ठीक है, तो पोल पीसेस के बीच का जो मैग्नेटिक फ्लक्स है दैट इज फाई बी की जो वैल्यू है That is eight into ten to the power minus four weber. अब आप सोच रहे होगे कि मैंने यहाँ पे आई क्यों लिखा, मतलब इनिशियली जब वो मेटल का जो प्लेट है या जो पीस ऑफ मेटल वायर है वो पहले अंदर ही था, मतलब उस मैग्नेटिक फील्ड में था, फिर उसको क्योंकि क्या बोला गया है ड्रैग्ड अक्रॉस द गैप, मतलब उनके गैप के बीच में उस मैग्नेटिक फील्ड के थ्रू उसको ड्रैग करके बाहर ले गया गया है। तो मतलब स्टार्टिंग में तो उसने इतना मैग्नेटिक फ्लक्स एक्सपीरियंस किया, लेकिन जब उसको उन दोनों मैग्नेट के पोल पीसेस से बाहर लेके जाया गया तब उसका वो कितना मैग्नेटिक फ्लक्स एक्सपीरियंस करेगा, जीरो, है ना भाई, क्योंकि उस मेटल का जो वायर है वो कांस्टेंट वहाँ बैठा हुआ नहीं है, उसको खींच के हम लोग वहाँ से ले जा चुके हैं, है ना। तो मुझे निकालना क्या है, estimate the EMF induced in the wire. अब चूंकि फ्लक्स चेंज हो रहा है, इनिशियल फ्लक्स और फाइनल फ्लक्स अलग है, that means change in flux, change in flux है मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ, है ना। फैराडेज लॉ के हिसाब से जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है that is minus d phi by d t, right, मतलब change in magnetic flux with respect to time. तो यहाँ पर अब माइनस तो क्या डिनोट करता है, माइनस डिनोट करता है सिर्फ डायरेक्शन, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, डी फाई मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, तो फाइनल था जीरो माइनस इनिशियल था eight into ten to the power minus four, this divided by D T. कितने टाइम में ये चेंज हुआ, क्वेश्चन में दिया हुआ है zero point five seconds, so this divided by zero point five, so this comes out to be sixteen into ten to the power minus four volts. तो इतना ईएमएफ इंड्यूस हुआ। तो चलो देखिए अगला सवाल। सो प्रॉब्लम टू कह रहा है कि a one metre long metallic rod is rotated with an angular frequency of 400 radian per second about an axis normal to the rod passing through its one end. तो हमारे पास एक इस तरह का रॉड है जिसका देखो एक एंड फिक्स है और दूसरे एंड को हम इस तरीके से रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। ये रेड वाला डॉट शो कर रहा है उस रॉड का fixed end, okay. The other end of the rod is in contact with a circular metallic ring. A constant and uniform magnetic field of 0.5 Tesla parallel to the axis exists everywhere. तो मैग्नेटिक फील्ड देखो ये जो क्रॉस क्रॉस बना हुआ है that actually denotes the magnetic field. तो जो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है हर जगह uniformly. Calculate the EMF developed between the centre and the ring. तो सेंटर और रिंग के बीच में, मतलब एक रिंग जो है इस पे लगा हुआ है, तो उसके बीच में कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा। क्या ईएमएफ इंड्यूस होगा?
बिल्कुल होगा। क्यों? कौन से कॉन्सेप्ट से? याद करो मोशनल ईएमएफ पढ़ा था हमने, राइट? जैसे एक कंडक्टर था, उसको हम जैसे जैसे मूव कर रहे थे तो क्या हो रहा था? एरिया चेंज हो रहा था। एरिया चेंज हो रहा था तो फ्लक्स चेंज हो रहा था, फ्लक्स चेंज हो रहा था तो करंट इंड्यूस हो रहा था। एब्सोल्युटली। तो अब सबसे पहले तो इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए हम देखेंगे कि हमारे पास कौन-कौन सी वैल्यूज दी हुई हैं। तो देखो क्या दिया हुआ है, रॉड का लेंथ दिया हुआ है which is 1 metre. So length of the rod is given as 1 metre. और क्या दिया हुआ है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा जो है ये दिया हुआ है 400 रेडियन पर सेकेंड। ओके, और क्या दिया हुआ है, और दिया हुआ है मैग्नेटिक फील्ड यानी कि बी की वैल्यू दी हुई है 0.5 टेस्ला। ठीक है, ये तीन चीजें मुझे दी हुई है और मुझे निकालना क्या है, इंड्यूस्ड ईएमएफ की वैल्यू। क्लियर है? ओके, अब सब हम उल्टा कैलकुलेट करते हैं। भाई इंड्यूस्ड ईएमएफ निकालना है। इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है, क्या क्या चीजें हमें पता है इंड्यूस्ड ईएमएफ के बारे में। एक तो हमें पता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होता है, minus D phi by D T, जो इसका जेनरिक डेफिनेशन है। इसके अलावा इस तरह के सिचुएशन में, मोशनल ईएमएफ वाले सिचुएशन में D phi by D T की वैल्यू क्या आती है, बी एल वी, ये भी आता है। बी एल वी निकाला था ना हमने मोशनल ईएमएफ। सो ईएमएफ का एक और तरीका निकालने का क्या होता है, बी एल वी से। देखो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पे दिया हुआ है, एल की वैल्यू दी हुई है, वी, वी यहाँ पे क्या है, ये जो v है this v is linear velocity, but मुझे यहाँ पर क्या दिया हुआ है, ये ओमेगा क्या है, this is angular velocity, है ना। एंगुलर वेलोसिटी से काम नहीं चलेगा, हमको लीनियर वेलोसिटी निकालना है। कैसे निकालेंगे लीनियर वेलोसिटी? देखो अब इस रॉड पे फोकस करते हैं। रॉड का जो ये वाला एंड है ना, ये जो एंड है, ये एंड हमेशा फिक्स्ड है, ये कभी मूव नहीं कर रहा है, राइट। ये हमेशा फिक्स्ड है और ये यूं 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 रॉड घूम रहा है, है ना। तो यानी कि इस एंड में इसकी लीनियर वेलोसिटी हमेशा जीरो है, क्योंकि वो वाला पॉइंट तो मूव नहीं कर रहा है, वो वाला एंड तो मूव ही नहीं कर रहा है। लेकिन जो दूसरा वाला एंड है, यानी कि ये वाला जो एंड है, इस एंड में इसकी वेलोसिटी कितनी है, कैसे निकालते हैं हम? जब कोई भी ऑब्जेक्ट ऐसे सर्कुलर पाथ में मूव करता है, सो वेलोसिटी किसी भी पॉइंट पर क्या होता है, आर ओमेगा, जहां पर आर उसका रेडियस है। अब यहाँ पर रेडियस कितना है, इसकी वैल्यू तो एल है, तो यानी कि इस एंड पे linear velocity is L omega, ठीक है। तो अब कंसीडरिंग दीज टू फैक्ट्स, अगर हम एवरेज लीनियर वेलोसिटी निकालें, एवरेज लीनियर वेलोसिटी क्या हो जाएगा, एक तरफ वैल्यू है जीरो, दूसरे तरफ वैल्यू है एल ओमेगा, दोनों का एवरेज निकाल लो, यानी कि ये हो जाएगा एल ओमेगा बाई टू।
निकल गया। तो यानी कि अब हमने V की वैल्यू भी निकाल ली। अमेजिंग। तो चलो अब निकालते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या हो जाएगा, बी एल वी। तो B की वैल्यू दी हुई है 0.5, L की वैल्यू दी हुई है 1 मीटर और V की वैल्यू दी हुई है L ओमेगा बाई 2, यानी कि L into omega is 400 by 2। So induced EMF will be equal to volts. ठीक है, बात समझ में आ गई सबको, क्लियर है? ओके सुपर, फिर क्या, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो चलो बच्चों देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 3। तो प्रॉब्लम नंबर 3 कह रहा है कि use Lenz's law to determine the direction of induced current in the situations described by the figure. Situation कुछ ऐसा है कि a wire of irregular shape is turning into a circular shape. ठीक है, जैसे देखो यहाँ पर पहले वायर जो है वो ऐसे इरेगुलर शेप का था, ये वाला जो शेप दिख रहा है, और बाद में यही वाला वायर जो है एक सर्कुलर शेप में चेंज हो रहा है। ठीक है, सो ड्यूरिंग दिस चेंज क्या हो रहा है, कौन कौन सी ऑब्वियस चीजें हमें दिख रही हैं ड्यूरिंग दिस चेंज। एक तो एरिया बढ़ रहा है, राइट। देखो इस वाले लूप का एरिया सिर्फ इतना ही है, ठीक है, इतना एरिया था, बट जैसे ही ये सर्कुलर लूप का फॉर्म लिया तो इसका एरिया काफी बढ़ गया, करेक्ट। एरिया बढ़ गया, इसका मतलब क्या हुआ, तो मैं लिखते रहती हूँ साथ साथ। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही ये ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है तो इस ट्रांसफॉर्मेशन के दौरान एरिया इंक्रीजेस। एरिया अगर इंक्रीज हो रहा है इसका मतलब जो फ्लक्स है that is phi B, that also increases, right. Flux क्या होता है, बी डॉट ए। तो अगर ये बढ़ रहा है, एरिया अगर बढ़ रहा है तो फ्लक्स भी बढ़ेगा, ठीक है, फ्लक्स बढ़ रहा है। फ्लक्स जहां चेंज हुआ वहां पे क्या होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा। अब इंड्यूस्ड ईएमएफ है तो इंड्यूस्ड करंट है, इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कैसा होगा, है ना, यही सारी चीजें हमारे दिमाग में आती हैं। ओके, अब बात करते हैं इंड्यूस्ड करंट के बारे में। अब भाई फ्लक्स मेरा चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से इंड्यूस्ड करंट आया। सवाल ये उठता है कि इस इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा। लेंस लॉ कहता है कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन वैसा होगा ताकि वो अपने कॉज को अपोज करे। इस इंड्यूस्ड करंट को प्रोड्यूस करने वाला कॉज क्या है, इंक्रीज इन फ्लक्स, है ना।
अगर इंड्यूस्ड फ्लक्स ऊपर की तरफ होगा तो बाकी चारों फिंगर्स एंटी क्लॉकवाइज टर्न कर रहे हैं, तो इंड्यूस्ड करंट का जो डायरेक्शन होगा वो होगा एंटी क्लॉकवाइज।
अब उसी सवाल का एक दूसरा पहलू भी है, मतलब एक दूसरा पार्ट है, बेसिकली दूसरा सिचुएशन है। पहले हमने एक इरेगुलर शेप से उस लूप को सर्कुलर शेप में लेकर गए थे। अब हम देखेंगे कि वो जो सर्कुलर लूप था हमारा, ये देखो, ये जो सर्कुलर लूप था, अगर ये वाला सर्कुलर लूप जो है चेंज हो जाए एक इस तरह का नैरो स्ट्रेट वायर में। तो मतलब अब क्या हुआ, सर्कुलर लूप से ये बन गया है एक नैरो स्ट्रेट वायर। अब बच्चों खुद सोचो कि जब ये ट्रांसफॉर्मेशन होगा तो मेरा एरिया क्या होगा, एरिया घट रहा है, साफ साफ दिख रहा है वहां पर। तो इस चेंज के दौरान एरिया डिक्रीजेस। जब एरिया घट रहा है तो मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो भी घट रहा है। चूंकि मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आ रहा है तो करंट इंड्यूस हो रहा है। इस इंड्यूस करंट का डायरेक्शन कैसा होगा? डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा ताकि इस चेंज इन फ्लक्स को ये अपोज कर सके। मतलब इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा ताकि फ्लक्स जो है वो मेरा डिक्रीज ना होके बल्कि इंक्रीज होने लगे। तो यहाँ पे देखो एग्जिस्टिंग जो फ्लक्स का डायरेक्शन है, जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है, उसमें देखो डॉट्स हैं, यानी कि अपवर्ड है। तो इसका मतलब इसको मैं और बढ़ाना चाह रही हूँ, तो मतलब इसका डायरेक्शन और बढ़ेगा। इसका मतलब है कि जो इंड्यूस्ड फ्लक्स का डायरेक्शन होगा वो किस तरफ होगा, अपवर्ड, क्योंकि हम इंड्यूस्ड फ्लक्स को बढ़ाना चाह रहे हैं। तो अगर इंड्यूस्ड फ्लक्स ऊपर की तरफ होगा तो राइट हैंड रूल के हिसाब से मेरे बाकी सारे फिंगर्स एंटी क्लॉकवाइज कर्ल कर रहे हैं, which means कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज। सुपर। तो अब शुरू करते हैं हम हमारा अगला टॉपिक which is induction. तो काफी देर से ना हम एक्चुअली इंडक्शन की ही तो बात कर रहे थे। हम यही कह रहे थे कि ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, करंट इंड्यूस हो रहा है। किस लिए इंड्यूस हो रहा था करंट या ईएमएफ? इंड्यूस हो रहा था due to change in magnetic flux. तो अब इंडक्शन में हम सीधे साफ शब्दों में इसी बारे में बात करेंगे कि इंडक्शन का मतलब क्या होता है। Current production in a coil, एक कॉइल में करंट प्रोड्यूस हो रहा है due to change in magnetic flux in itself और इन अनदर कॉइल। दोनों पॉसिबिलिटी है। एक कॉइल में करंट प्रोड्यूस हो रहा है, क्यों हो रहा है? Change in magnetic flux. कहां पे हो रहा है वो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स? हो सकता है उसी कॉइल में हो रहा हो, हो सकता है किसी पड़ोसी कॉइल में हो रहा हो, बट इन एनी केस इस वाले कॉइल पे करंट इंड्यूस हो रहा है और इसे ही हम इंडक्शन कहते हैं। तो बेस्ड ऑन द फैक्ट कि ये जो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स है ये उसी कॉइल में हो रहा है या पड़ोसी वाले कॉइल में हो रहा है, हम इंडक्शन को दो टाइप में कैटेगराइज कर सकते हैं, self induction and mutual induction. ठीक है, आ, तो ये कहानी समझो कुछ इस तरह से है कि तुमने पढ़ाई करी, तुम्हारे नंबर आए, ठीक है, तो दैट मीन्स पढ़ाई भी तुमने करी, नंबर भी तुम्हारे ही आए। So that is like self induction. Change in magnetic flux भी तुम्हारे अंदर हुआ और करंट प्रोड्यूस भी तुम्हारे अंदर ही हुआ, ठीक है, तो दोनों चीजें सेम कॉइल में हो रही है, दैट सेल्फ इंडक्शन। लेकिन अगर पड़ोसी ने पढ़ाई करी बट नंबर तुम्हारे आए, मतलब अब आपने एग्जाम के हॉल में क्या किया मुझे क्या पता, मतलब इट इज लाइक जो बगल में बैठा था वो पढ़ाई करके आया था, बट नंबर आपके आ गए। So that is mutual induction. So jokes apart, mutual induction का मतलब है कि पड़ोसी वाले कॉइल में मैग्नेटिक फ्लक्स का चेंज है, उस चेंज की वजह से इस वाले कॉइल में करंट प्रोड्यूस हो रहा है। So that's mutual induction. और यही जो प्रॉपर्टी होती है इसे हम कहते हैं इंडक्टेंस। इसीलिए आप देखोगे अधिकतर जगह सेल्फ इंडक्टेंस, म्यूचुअल इंडक्टेंस, ये वाले टर्म ज़्यादा यूज होते हैं। अब यार बात चाहे सेल्फ इंडक्शन की हो या म्यूचुअल इंडक्शन की हो, किसी भी केस में हम क्या देखते हैं कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो हमेशा किसके प्रोपोर्शनल होता है? करंट के, राइट? मतलब जितना मैग्नेटिक फ्लक्स उतना करंट, या जितना करंट उतना मैग्नेटिक फ्लक्स, राइट? अब कई बार क्या होता है कि आपके पास एक ऐसा कॉइल होता है जिसमें एन नंबर ऑफ टर्न्स होता है, तो उस केस में जो मैग्नेटिक फ्लक्स है वो क्या हो जाता है? N phi, right? And that N phi is also proportional to the current I. तो एन फाई ये जो टर्म है ना, इसके लिए कई बार हम एक टर्म यूज करते हैं which is called flux linkage. तो अब देखो यहाँ से हमें क्या दिख रहा है कि जो फाई है वो करंट के प्रोपोर्शनल है। इस प्रोपोर्शनैलिटी को अगर इक्वालिटी में कन्वर्ट करना होगा तो हमें एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी इंक्लूड करना होगा, और उसी कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी को हम कहते हैं कोफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन या फिर सेल्फ इंडक्टेंस। इसे हम जनरली डिनोट करते हैं कैपिटल एल से। तो यानी कि आप कह सकते हो कि phi is equal to L I, where L is the self inductance. ठीक है, ये एक स्केलर क्वांटिटी होता है, इसका यूनिट होता है हेनरी, जिसे हम कैपिटल एच से डिनोट करते हैं। ये डिपेंड करता है on geometry of the coil and nature of material of the core. तो इसका मतलब सेल्फ इंडक्टेंस की कहानी कुछ ऐसी है कि हमारे पास अगर एक सिंगल आइसोलेटेड कॉइल हो, उस कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होता है किसकी वजह से? Due to change in magnetic flux. Change in magnetic flux किसकी वजह से हो रहा है? Due to varying current in the same coil. उसी कॉइल में वैरिंग करंट की वजह से चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स हो रहा है, जिसकी वजह से उसी कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है। इसे हम कहेंगे सेल्फ इंडक्शन। मैथमेटिकली अगर देखा जाए तो लेट्स से इस कॉइल में एन नंबर ऑफ टर्न्स है, तो इसका फ्लक्स लिंकेज हो जाएगा N phi which is proportional to the current I. तो इसे हम लिख सकते हैं N phi is equal to L I. तो ये जो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी एल है, इसे हम कहेंगे सेल्फ इंडक्टेंस। अब दूसरा सवाल ये आता है कि ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है ये कितना होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ, मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ की मैग्नीट्यूड कितनी होगी। तो हमें ऑलरेडी फैराडेज लॉ से पता है कि induced EMF is given by minus d phi by d t. तो यहाँ पर फाई बोले तो फ्लक्स लिंकेज, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, E is equal to minus d by d t of N phi, right. अब ऊपर वाले एक्सप्रेशन को ध्यान में रखते हुए d by d t of N phi को हम क्या लिख सकते हैं, d by d t of L I.
लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब एल तो कांस्टेंट है तो एल बाहर आ जाएगा, तो हम लिख सकते हैं L D I by D T, right. तो इंड्यूस्ड ईएमएफ कितना हो जाएगा, minus L D I by D T. और हमेशा की तरह माइनस क्या शो डिटेक्ट कर रहा है, माइनस सिर्फ ये बता रहा है कि डायरेक्शन जो है वो ऑपोजिट है, मतलब ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है ये अपने कॉज को अपोज करता है। तो चलो अब हम देखते हैं कि अगर हमारे पास एक लॉन्ग सोलेनॉइड हो, मतलब जिस सोलेनॉइड का लेंथ, लॉन्ग सोलेनॉइड है मतलब उसका लेंथ काफ़ी बड़ा है, आ, ऐसे सोलेनॉइड का सेल्फ इंडक्टेंस कितना होगा। So we find that the self inductance of a long solenoid is given by mu naught N square A into L. ठीक है, यहाँ पर म्यू नॉट क्या है, परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, जिसकी वैल्यू होती है four pi into ten to the power minus seven. N जिसे हम स्मॉल एन से डिनोट करते हैं, that is number of turns per unit length. यहाँ पर बहुत बार बच्चे मिस्टेक करते हैं, उन्हें लगता है N is total number of turns, जो कि होता नहीं है। अधिकतर जगह पे जो नोटेशन होता है वो capital N is used for total number of turns, small N is used for number of turns per unit length. एक ही अगर हम बात करें तो it is cross sectional area, ये जो सोलेनॉइड का एक एक जो टर्न है, एक एक जो सर्कल है उसका cross sectional area, and L of course is the length of the solenoid. अब मान लो अगर ऐसा कोई सिचुएशन होता है जब हम उस सोलेनॉइड को भर देते हैं किसी ऐसे मटेरियल से जिसकी रिलेटिव परमिएबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल सॉफ्ट आयरन जिसका परमिएबिलिटी, रिलेटिव परमिएबिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, तो उस केस में हमारा ये जो सेल्फ इंडक्टेंस का वैल्यू है ये स्लाइटली मॉडिफाई हो जाएगा। म्यू नॉट की जगह वहां पर आ जाएगा म्यू आर म्यू नॉट, मतलब रिलेटिव परमिएबिलिटी भी पिक्चर में आ जाएगा।
तो चलो बच्चों अब देख लेते हैं कि किस तरीके से हम एक लॉन्ग सोलेनॉइड के लिए सेल्फ इंडक्टेंस को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, तो मान लो ये है हमारा एक लॉन्ग सोलेनॉइड। ठीक है, इस लॉन्ग सोलेनॉइड का जो लेंथ है दैट इज एल, इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है दैट इज ए। लेंथ तो आप समझ ही रहे हो, length of the solenoid. Cross sectional area मतलब एक एक जो राउंड घूम रहा है उसका cross sectional area that is A. इसके अलावा लेट अस से कि इसका जो number of turns per unit length है, please note this is number of turns per unit length, ये है स्मॉल एन। ठीक है, number of turns per unit length मतलब टोटल नंबर ऑफ टर्न्स अगर कैपिटल एन है तो total number of turns per unit length that is number of turns per unit length which is small N. ठीक है, यहां तक बात समझ में आई। तो यानी कि इस रिलेशनशिप से हम कह सकते हैं कि जो कैपिटल एन है that is equal to small N into L. ठीक है, अब मान लेते हैं कि इस सोलेनॉइड के थ्रू जो करंट फ्लो कर रहा है दैट इज आई। ठीक है, तो अगर इस सोलेनॉइड के थ्रू आई करंट फ्लो कर रहा है तो जो मैग्नेटिक फ्लक्स, मैग्नेटिक जो फील्ड होगा एसोसिएटेड विथ द सोलेनॉइड वो कितना हो जाएगा, बताओ कितना हो जाएगा magnetic field, mu naught N I. अब देखते हैं हम जहाँ पर ये स्मॉल एन है, एन पे ध्यान देना है, स्मॉल एन हमेशा क्या होता है, number of turns per unit length, ठीक है। तो इसको टोटल नंबर ऑफ टर्न्स से कंफ्यूज नहीं होना है। Total number of turns capital N है, number of turns per unit length is small N, ठीक है। तो अब देखते हैं लिंक्ड फ्लक्स की अगर हम बात करें, अभी हम फ्लक्स लिंकेज की बात कर रहे थे, है कि नहीं? तो जो लिंक्ड फ्लक्स होगा वो कितना हो जाएगा, capital N into phi B, है ना। अभी अभी हम इसकी बात कर रहे थे कि capital N into phi B is equal to L I, इसकी बात हम कर रहे थे, है ना। तो कैपिटल एन जो है ये टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है। अभी अभी बताया कि टोटल नंबर ऑफ टर्न्स को हम क्या लिख सकते हैं, small N into L. Phi B that is magnetic flux. क्या होता है मैग्नेटिक फ्लक्स? मैग्नेटिक फ्लक्स होता है मैग्नेटिक फील्ड इनटू एरिया, यही होता है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, N into L, magnetic field की जगह हम लिख सकते हैं mu naught N I into A, ठीक है। यानी कि इसको हम लिख सकते हैं mu naught N square L I A. यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले हमने क्या देखा था कि ये जो एन फाइव बी होता है ये किसके बराबर होता है, लिंक्ड फ्लक्स जो होता है ये क्या होता है, directly proportional to the current. Directly proportional को जब हम इक्वालिटी में चेंज करते हैं तो वहाँ पर आ जाता है सेल्फ इंडक्टेंस, एग्जैक्टली। तो यानी कि एन फाइव बी जो है ये होता है एल इंटू आई, ये भी हमने देखा था, बिल्कुल देखा था। तो यानी कि यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, जो L है that is equal to N phi B divided by I. यहाँ तक कोई डाउट? यहाँ तक सब क्लियर है? अच्छा, अब एन फाइव बी की जगह हम ये लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, तो लिख डालो, ये हो जाएगा mu naught N square L I A divided by I. तो अब ये आई और आई कैंसिल हो जाएगा, तो यानी कि यहाँ पर self inductance will be equal to mu naught N square L A, ठीक है। तो ये आ गया हमारा expression for self inductance of a long solenoid, जहाँ पर हम कंसिडर करते हैं कि it is a long solenoid of length L. अब अगर मान लो कि यही वाला सोलेनॉइड जो है इसके अंदर अगर कोई ऐसा मटेरियल फिल किया हुआ हो जिसकी अपनी एक परमिएबिलिटी हो या जिसकी लेट्स से रिलेटिव परमिएबिलिटी हो म्यू आर, उस केस में क्या होगा, उसमें उस केस में एक छोटी सी चीज़ सिर्फ बदल जाएगी। यहाँ पर जो ये परमिटिव, परमिएबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस है ये सिर्फ बदल जाएगी, ठीक है। मान लो फॉर एग्जाम्पल इसी का मॉडिफिकेशन करते हैं कि अगर मान लेते हैं कि ये कोई मटेरियल से फिल्ड है, फिल्ड बाय अ मटेरियल, ठीक है। तो अगर मान लो कि ये जो है कोई ऐसे मटेरियल से फिल्ड है जिसकी रिलेटिव परमिएबिलिटी कितनी है, म्यू आर है, ठीक है। तो उस केस में क्या होगा, क्या होता है रिलेटिव परमिएबिलिटी? रिलेटिव परमिएबिलिटी मतलब permeability of the material divided by mu naught, यानी कि म्यू की जगह हम क्या लिख सकते हैं, म्यू आर म्यू नॉट।
लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ पर भी वही चीज़ होगी। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये जो म्यू नॉट है, इस म्यू नॉट के बदले में यहाँ पे क्या आ जाएगा, म्यू आ जाएगा, क्योंकि उस मटेरियल की परमिएबिलिटी आ जाएगी। तो उस केस में यही जो एक्सप्रेशन है ये मॉडिफाई हो जाएगा, L is equal to mu R mu naught N square L A. तो इस तरीके से हम निकालते हैं self inductance of a long solenoid.
अब ये जो सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ है इसे बैक ईएमएफ भी कहा जाता है। बैक ईएमएफ क्यों? क्योंकि जिस कॉइल के अंदर सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है, ये इंड्यूस्ड ईएमएफ क्यों होता है? चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से। चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स क्यों होता है? वैरिइंग करंट की वजह से, राइट? तो मतलब उसी कॉइल के अंदर ईएमएफ इंड्यूस होता है और वही ईएमएफ चेंज इन करंट को अपोज करता है। ऐसा कुछ कहानी चलते रहता है, इस वजह से उसको हम बैक ईएमएफ भी कहते हैं। बैक ईएमएफ की खास बात यह होती है या सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ की खास बात यह होती है कि it opposes the change in current, क्योंकि चेंज इन करंट ही इसका कॉज है, राइट? मैंने बताया था ना, जो पैदा करता है ये उसी को अपोज करता है। तो यहाँ पर जो ये इंड्यूस्ड ईएमएफ है इसको किसने पैदा किया था? Varying current, change in current ने पैदा किया था। तो इसीलिए ये जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है ये चेंज इन करंट को अपोज करता है, ठीक है। तो करंट को जो है ना अपना एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए current has to do work against back EMF. इस बैक ईएमएफ के अगेंस्ट करंट को काम करना पड़ता है and this work done is stored as magnetic potential energy. अब बहुत से बच्चों को थोड़ा कंफ्यूजन हो गया, यार कौन किसके अगेंस्ट है समझ ही नहीं आया। एक कहानी से समझते हैं। Let us suppose कि आप जो है खूब सारा जंक फूड खाते हो, इधर उधर से गंदे, मतलब इधर उधर से कहीं से भी तला हुआ फ्राइड आइटम्स वगैरह खाते हो, उससे क्या होता है, आपका हेल्थ खराब होता है। तो खराब खाना आप ही खा रहे हो और हेल्थ खराब आप ही का हो रहा है, ठीक है, ठीक है, अग्रीड, ओके। अब ये जो जंक फूड आप खा रहे हो ना, it is going against your health, ये आपके हेल्थ के अगेंस्ट जा रहा है। तो अब इस हेल्थ को रिस्टोर करने के लिए आपको काम करना पड़ता है, आपको वर्क करना पड़ता है। कैसे? जैसे जॉगिंग, जैसे रनिंग, जैसे योगा, जैसे एक्सरसाइज, ये सब काम करना पड़ता है, राइट? तो कुछ ऐसी ही कहानी यहाँ पर सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ की भी है। पहले तो जो सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ है ये उसी के अपोज में जाता है जिसने इसको बनाया है। अब जैसे जंक फूड जो है ये आपके हेल्थ को ही खराब करता है, आप हो तभी तो आप जाके जंक फूड खाए हो पैसे देकर, है ना, और वो जंक फूड आके आप ही का हेल्थ खराब कर देता है, है कि नहीं? बैक ईएमएफ वाली बात हुई, ठीक है। तो वहां भी ऐसे हो रहा है कि भाई सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ को बनाया किसने? चेंज इन करंट ने। बट सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या कर रहा है? चेंज इन करंट को ही अपोज कर रहा है।
लेकिन आपका बॉडी बोल रहा है नहीं भाई हेल्थ तो ज़रूरी है, मुझे हेल्थ रिस्टोर करना है। करंट भी बोल रहा है कि भाई नहीं मुझे कुछ तो करना है। तो हेल्थ क्या करता है? वर्क डन, उसको कुछ कुछ काम करना पड़ता है, रनिंग, जॉगिंग, एक्सरसाइज, योगा। उसी तरह जो हमारा जो करंट है ना वो भी कुछ काम करता है against the self induced EMF and that work is stored as magnetic potential energy. तो अब अगर हम इस वर्क डन की बात करें मैथमेटिकली, तो let us suppose हमारे पास एक सर्किट है जिसमें करंट I है, ठीक है। तो ये जो वर्क डन होगा ये कितना होगा? EMF into current. EMF is basically the induced EMF, E into I, ठीक है। तो अगर मैं रेट ऑफ वर्क डन की बात करूं, that is dW by dt, that is equal to E into I. Agreed? Amazing. अब इस ईएमएफ की वैल्यू मैं क्या लिख सकती हूँ? मैंने ऑलरेडी इंड्यूस्ड ईएमएफ के बारे में पढ़ा, EMF can be written as L di by dt। तो चलो लिख डालो, लिख दिया। उसके बाद देखो आपको जो ये एक्सप्रेशन मिल रहा है इसको आप दोनों तरफ इंटीग्रेट कर सकते हो आराम से, और जैसे ही आप इंटीग्रेट करते हो आपको work done is equal to मिल जाता है half L I square, and this is exactly the work which is stored as magnetic potential energy. अब अगर इस एक्सप्रेशन को हम काइनेटिक एनर्जी के, मैकेनिकल काइनेटिक एनर्जी के एक्सप्रेशन के साथ कंपेयर करें which is half M V square, तो हम क्या देखते हैं, half L I square half M V square. इन दोनों में एल और एम जो है they are analogous, ये दोनों सिमिलर रोल प्ले कर रहे हैं, राइट। तो यहाँ पर एम है, यहाँ पर एल क्या है, मास या इनर्शिया जो भी कह लो, और यहाँ पर एल क्या है, एल को हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल इनर्शिया। तो चलो बच्चों अब डिस्कस करते हैं हम म्यूचुअल इंडक्टेंस के बारे में। म्यूचुअल इंडक्टेंस जैसे कि मैंने बोला था यहाँ पर एक सोलेनॉइड रहेगा और एक पड़ोसी सोलेनॉइड रहेगा। तो मान लेते हैं कि हमारे पास एक ऐसा सिस्टम है जिसमें दो लॉन्ग सोलेनॉइड्स हैं जो कोएक्सियल है, मतलब एक ही एक्सिस के ऊपर दो सोलेनॉइड्स हैं, जैसे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स होते हैं ना, एक ही सेंटर होता है लेकिन एक छोटा सर्कल एक बड़ा सर्कल, कुछ वैसा ही। तो लेट्स से एक सोलेनॉइड है S1 जिसका रेडियस है R1, जिसका टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है कैपिटल N1, जिसका number of turns per unit length है स्मॉल n1। उसी तरह जो बड़ा वाला बाहर का सोलेनॉइड है उसको नाम देते हैं S2, इसका टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है N2, number of turns per unit length है N2, small n2, और इसका एरिया है A2। ठीक है, ये बातें हो गई क्लियर। ठीक है, अब let us suppose कि अगर हम S2 में एक करंट सेटअप करते हैं I2, S2 वाला जो सोलेनॉइड है इसमें I2 current चल रहा है, इस करंट की वजह से जो S1 है इसमें एक मैग्नेटिक फ्लक्स एक्सपीरियंस करेगा, राइट। तो फ्लक्स लिंकेज कितना हो जाएगा, N फाइव होता है फ्लक्स लिंकेज, राइट। तो फ्लक्स लिंकेज जो S1 है उसका कितना हो जाएगा, N one phi one, and this N one phi one is proportional to I two, पड़ोसी के करंट से प्रोपोर्शनल है।
तो इस प्रोपोर्शनैलिटी को हटाने के लिए हम एक कांस्टेंट ला सकते हैं, राइट? दैट इज हम लिख सकते हैं कि N one phi one is equal to M one two I two. ये जो एम है, capital M is for mutual inductance, और ये जो सबस्क्रिप्ट है one two, that shows mutual inductance of one with respect to two, क्योंकि ठीक इसी तरीके से इसका रिवर्स स्टोरी भी तो चलेगा। अगर मान लो मैंने एस वन में एक करंट सेटअप किया I one, तो इस I one current की वजह से एस टू में एक मैग्नेटिक फ्लक्स आएगा, राइट? तो एस टू में जो मैग्नेटिक फ्लक्स आएगा that is N two phi two, that will be proportional to I one. So N two phi two को हम क्या लिख सकते हैं, M two one into I one. तो ये एम टू वन क्या है, mutual inductance of two with respect to one, right? तो इसीलिए म्यूचुअल इंडक्टेंस के केस में it becomes important to से कि ये म्यूचुअल इंडक्टेंस किसका है, किसके रिस्पेक्ट में, किसका म्यूचुअल इंडक्शन है विथ रिस्पेक्ट टू हुम, या फिर किसकी वजह से है, है ना। तो इस सेटअप में बच्चों हम ये नोटिस करते हैं कि एम वन टू की जो वैल्यू है वो एम टू वन की वैल्यू के बराबर होती है। मतलब वन की वजह से जो टू का म्यूचुअल इंडक्शन होता है और टू की वजह से जो वन का म्यूचुअल इंडक्शन होता है, ये दोनों बराबर होता है। And if we come to the exact value, so this M one two और M two one is equal to mu naught N one N two into pi R one square into L. ठीक है, तो यहाँ पर mu naught N one N two ये तो पता ही है, number of turns per unit length हमने कंसिडर किया है। पाई आर वन स्क्वायर, देखने वाली बात यह है कि ये जो है पाई आर वन स्क्वायर क्या है, क्रॉस सेक्शनल एरिया कौन से वाला सोलेनॉइड का, जो सोलेनॉइड अंदर है। तो देखो यहाँ पर are to का कोई रोल नहीं है, बाहर वाले सोलेनॉइड के रेडियस का कोई रोल नहीं है, लेकिन अंदर वाले सोलेनॉइड के रेडियस का रोल है, राइट। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये तब तक ट्रू है जब तक हम ये अज्यूम करते हैं कि सोलेनॉइड के अंदर एयर है और कुछ नहीं है। लेकिन वहीं अगर सोलेनॉइड के अंदर हम किसी ऐसे मटेरियल से फिल कर दें जिसकी म्यू आर की वैल्यू यानी कि रिलेटिव परमिएबिलिटी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, तो उस केस में हमारा जो म्यूचुअल इंडक्टेंस का एक्सप्रेशन है उसमें भी स्लाइट चेंज आ जाता है, म्यू नॉट की जगह आ जाता है म्यू आर म्यू नॉट। तो बच्चों यहाँ पर तो हमने एक स्पेसिफिक सेटअप की बात की, मतलब हमने बेसिकली एक ऐसे सेटअप की बात की जहाँ पर दो को एक्सियल सोलेनॉइड्स थे। बट इन जनरल आपको हमेशा पता होना चाहिए कि म्यूचुअल इंडक्टेंस की जो वैल्यू है ये कई फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, जैसे कि ज्योमेट्री ऑफ द कॉइल्स, जैसे कि डिस्टेंस बिटवीन द कॉइल्स, जैसे कि ओरिएंटेशन ऑफ द कॉइल्स। तो बच्चों म्यूचुअल इंडक्टेंस में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो ये कहता है कि अगर हमारे पास दो कॉइल्स हैं सी वन और सी टू, सी वन में ई एम एफ इंड्यूस होगा अगर सी टू के थ्रू करंट जो है वो चेंज एक्सपीरियंस करे, ठीक है। मतलब जैसे मैंने बताया था ना कि भाई पड़ोस वाले बच्चे ने घर पे बहुत पढ़ाई की थी, लेकिन अब एग्जाम हॉल में थोड़ी बहुत इंडक्शन हो गई, थोड़ी बहुत नॉलेज ट्रांसफर हो गई, तो नंबर आपके आ गए, राइट। तो समथिंग लाइक that कि भाई चेंज इन फ्लक्स एक कॉइल में हो रहा है तो उसके वजह से जो करंट इंड्यूस हो रहा है वो दूसरे कॉइल में हो रहा है, ठीक है। तो मान लो यहाँ पर दो कॉइल्स हैं सी वन और सी टू।
ठीक है, तो लेट्स से जो ये C1 कॉइल है जो मैंने पर्पल कलर में बनाया है, इसके नंबर ऑफ टर्न्स है N1 और इसका जो फ्लक्स इससे एसोसिएटेड है दैट इज फाई वन। ठीक है, तो बोलने का मतलब है कि C1 कॉइल का जो फ्लक्स लिंकेज है यानी कि N1 phi one जो है ये किसके प्रोपोर्शनल होगा, मतलब C1 का जो चेंज इन फ्लक्स है या इसका जो फ्लक्स है उसके प्रोपोर्शनल होगा C2 में जो करंट फ्लो कर रहा है, right. So this will be proportional to I two, मतलब जो करंट कॉइल C2 में फ्लो कर रहा है। अच्छा, इसी प्रोपोर्शनैलिटी को जब हम इक्वालिटी में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर एक कांस्टेंट आ जाता है जिसे हम m से डिनोट करते हैं और उसी कांस्टेंट को हम कहते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस। अब अगर हम ऐसे करंट्स की बात कर रहे हैं जो करंट टाइम के साथ साथ चेंज हो रहा है, तो उस केस में मैथमेटिकली क्या हो जाएगा, मैथमेटिकली ये कुछ ऐसा हो जाएगा d by d t of N one phi one is equal to M तो कांस्टेंट है d I two by d T. ठीक है, यहां तक क्लियर है। अच्छा, ऑल्सो जो इंड्यूस्ड ईएमएफ C1 में होगा, induced EMF in coil C1, ये जो C1 कॉइल है इसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ होगा उसको हम कैसे लिख सकते हैं, let us suppose E1 से हम उसको डिनोट करते हैं। तो आप देखो C1 कॉइल का जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है, C1 मतलब जो पर्पल वाला कॉइल है, इसका जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है, इसका इंड्यूस्ड ईएमएफ इसका जो फ्लक्स का चेंज है उससे भी तो लिंक्ड होगा, राइट। हमने थोड़ी ही देर पहले सेल्फ इंडक्टेंस की भी बात करी थी, है ना। तो जो हमारा बेसिक इंड्यूस्ड ईएमएफ का कॉन्सेप्ट है उसके हिसाब से इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या हो जाएगा, d phi by d t. Phi की जगह हम यहाँ पे एन वन फाइव वन लिखेंगे क्योंकि एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं इन कॉइल्स के, है ना। तो इसे हम ये भी लिख सकते हैं। अब देखो ये जो दो मेरे रिएक्शन इक्वेशन आए, इक्वेशन वन एंड इक्वेशन टू, इसमें कुछ सिमिलैरिटी दिख रही है। देखो इसका एक साइड जो है ना बराबर है, d by d t N one phi one जो है वो कुछ नहीं, यही तो है, राइट। तो यानी कि मैं क्या लिख सकती हूँ, मैं लिख सकती हूँ कि E one is equal to minus d by d t N one phi one के बदले में मैं क्या लिख सकती हूँ, M D I two by D T. अब इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखो, क्या ये एक्सप्रेशन वही कहानी कह रहा है जो कहानी मैंने इस स्लाइड की शुरुआत में कही थी? मैंने क्या बोला था कि भाई कॉइल नंबर वन में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो किसकी वजह से होगा, कॉइल नंबर टू में जो करंट का चेंज हो रहा है उसकी वजह से होगा। तो देखो ये एक्सप्रेशन एग्जैक्टली वही कह रहा है, कॉइल नंबर वन में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा दैट इज ई वन, ये किसके प्रोपोर्शनल है, D I two by D T. Coil number two में जो करंट का चेंज हो रहा है विथ टाइम।
तो चलो देखते हैं कुछ सवाल। ये रहा हमारा पहला सवाल। A solenoid of length 50 centimeter with 20 turns per centimeter and area of cross section 40 centimeter square completely surrounds another coaxial solenoid of the same length, area of cross section 25 centimeter square with 25 turns per centimeter. कुल मिला के क्वेश्चन ये कह रहा है कि हमारे पास दो सोलेनॉइड्स हैं जो कि कोएक्सियल है। जैसे एक सोलेनॉइड ऐसे है तो दूसरा जो है उसी एक्सिस के ऊपर इस तरीके से है, कोएक्सियल। देखो एक्सिस जो है वो दोनों का बराबर है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जितनी भी गिवन चीजें हैं ना उनको लिख लेते हैं। जैसे पहले सोलेनॉइड का लेंथ दिया हुआ है 50 centimetre which is 50 into ten to the power minus two metre. पहले सोलेनॉइड का number of turns per unit length दिया हुआ है which is 20 turns per centimetre. Area of cross section दिया हुआ है which is 40 centimetre square, यानी कि 40 into ten to the power minus four metre square. अब बात करते हैं दूसरे सोलेनॉइड की। दूसरे सोलेनॉइड की अगर हम बात करें तो लेंथ जो है उसका भी बराबर है, यानी कि लेंथ इसका भी 50 into ten to the power minus two metres है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन की अगर हम बात करें तो वो है 25 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ए टू है 25 into ten to the power minus four metre square और दिया हुआ है number of turns per unit length, यानी कि एन टू की बारी बारी है 25 टर्न्स पर सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब देखो जो नंबर ऑफ टर्न्स है ना ये भी पर सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो इनको भी पर मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पे सेंटीमीटर की जगह अगर हम ten to the power minus two करेंगे तो बेसिकली डिवाइड हो रहा है twenty by ten to the power minus two, यानी कि twenty into ten to the power two that is two thousand turns per metre. उसी तरह यहाँ पर ये हो जाएगा twenty five hundred turns per metre, ठीक है। तो अब हमने सब चीज़ को एक ही सिमिलर यूनिट में कन्वर्ट कर लिया है। मुझे निकालना है mutual inductance of the system. अब इस तरह के सिस्टम के लिए हमने म्यूचुअल इंडक्टेंस का एक फॉर्मूला निकाला था जो कि होता है mu naught N one N two into area होता है। एरिया किसका होता है? जो छोटा वाला सोलेनॉइड होता है, मतलब ये जो अंदर वाला सोलेनॉइड है। छोटा सोलेनॉइड कौन सा वाला है कैसे पता चलेगा? आप खुद सोच के बताओ कौन सा वाला छोटा सोलेनॉइड है कैसे पता चलेगा? जिसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन छोटा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन इसका छोटा है, राइट। तो फिर ये जो ए टू है that is actually pi r square, तो pi are two square, right. तो यहाँ पे हो जाएगा mu naught N one N two pi r two square. अब इसमें ना गड़बड़ा मत जाना कि जो फॉर्मूला था उसमें तो ma'am pi r one square था। ये सोचो कि वो जो पाई आर वन स्क्वायर था वो कौन सा वाला आर वन था, जो अंदर का छोटा सोलेनॉइड था, हमेशा उसका एरिया होता है यहाँ पे, ठीक है, इंटू एल।
ये हमारा फॉर्मूला है। बस ये बस ये are to वाला ही जो है ना, यहीं पे बच्चे गलती करने के, बच्चों के गलती करने के चांसेस रहते हैं। बट यहाँ पे अगर आपने सही कर लिया तो अब आगे गलती होने के चांसेस बहुत कम है। म्यू नॉट की जगह हम लिखेंगे four pi into ten to the power minus seven, N one की जगह हम लिखेंगे एन वन और एन टू की जगह लिखेंगे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड और two thousand, pi R two square यानी कि ए टू की जगह हम लिखेंगे twenty five into ten to the power minus four, L की जगह हम लिखेंगे, एल तो दोनों की वैल्यू बराबर ही है तो ऑब्वियसली एल की जगह हम लिखेंगे fifty into ten to the power minus two. Calculate करने पे the value comes out to be seven point eight six milli henry and that's the answer. तो चलो बच्चा पार्टी देखते हैं problem number two. Two coils have mutual inductance of 1.5 henry. If the current in the primary circuit is raised to 5 ampere in 1 millisecond after closing the circuit, what is the EMF induced in the secondary? हमने क्या सीखा था? म्यूचुअल इंडक्टेंस के कॉन्सेप्ट में अगर एक कॉइल में करंट चेंज हो रहा है तो उसकी वजह से दूसरे कॉइल में ईएमएफ इंड्यूस होता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी कुछ वैसा ही हो रहा है। देखो दिया हुआ है कि म्यूचुअल इंडक्टेंस जो है यानी कि एम की वैल्यू दी हुई है 1.5 हेनरी। ठीक है, प्राइमरी सर्किट की अगर हम बात करें तो इस प्राइमरी सर्किट में करंट जो है वो चेंज हो रहा है। कितना चेंज हो रहा है? 5 एम्पियर तक पहुंच गया है इन 1 मिली सेकेंड। तो यानी कि D I by D T की जो वैल्यू है वो दी हुई है, कितना दिया हुआ है? 5 एम्पियर डिवाइडेड बाय 1 मिली सेकेंड यानी कि 1 into ten to the power minus three second. So this is equal to 5 into ten to the power 3 ampere per second. So let us say ये डी आई वन है, मतलब जो प्राइमरी सर्किट है, तो प्राइमरी सर्किट में करंट चेंज हो रहा है, तो प्राइमरी सर्किट में करंट चेंज होने की वजह से सेकेंडरी सर्किट में क्या होगा? ईएमएफ इंड्यूस होगा। तो सेकेंडरी सर्किट में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा that is E two will be equal to minus M D I one by D T. ये रिलेशन तो हमने पढ़ा था कि भाई सेकेंडरी सर्किट में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो किस पे डिपेंड करेगा? प्राइमरी सर्किट में rate of change of current पे डिपेंड करेगा। So this will be equal to M की वैल्यू दी हुई है 1.5, D I one by D T is 5 into ten to the power 3. So this is equal to 7.5 into ten to the power 3 volts and that's our answer.
LearnoHub एक ऐसा फ्री लर्निंग प्लेटफॉर्म जहां पर आपको मिलते हैं videos, notes, NCERT solutions, sample papers and online tests absolutely free of cost. इतना ही नहीं, LearnoHub class 11-12 YouTube channel पर चलते हैं free batches for 11th and 12th। Class 11th के बच्चों के लिए Atharv batch Monday to Friday at 4:30 PM और क्लास 12th के बच्चों के लिए Anant batch Monday to Friday at 6 PM। अगर आप या आपके जान पहचान का कोई तैयारी कर रहा है नीट या जेईई का, तो हमारे यूट्यूब चैनल पर है LearnoHub नीट पे जीत, जेईई पे जीत का complete course absolutely for free. इनमें चैप्टर्स की डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस, लाइव क्लासेस, ढेर सारे क्वेश्चंस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिटेल्ड में कवर्ड हैं। और तो और you can ask all your doubts absolutely for free at ask question section of LearnoHub. हमारा Android App भी है। आप वन ऑन वन क्लास लेना चाहते हो तो है LearnoHub Swayam at a very affordable price. LearnoHub free है पर बेस्ट है।
तो बच्चा पार्टी, इसी के साथ हम आप पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे वीडियो को देखने के बाद Electromagnetic Induction के कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर। और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में जरूर लिख के बताना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। मैं आपको जल्दी ही मिलती हूँ एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो के साथ। Take care, bye bye.